नमश्कार दूस्तो आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल पर तो आज हम बात करेंगे डियलेट प्रथम समेश्टर 2023 सामाजी कद्यन कोश्चन पेपर जी यहां दोस्तो चार जुलाई 2023 पेपर की पूरी तैयारी देखेंगे और सभी लगूत्री प्रसनों को अम इस वीडियो में देखने वाले पेपर में आपके 20 नमर के लगूत्री प्रसनात है 15 नमर के भविकल्पिये 15 नमर के 80 लगूत्री है टोटल 50 नमर का कुश्चन पेपर होगा पास होने के लिए लाना पड़ेगा 25 नमबर, चलिए दोस्तम वीडियो को सुरू करते हैं और वीडियो का अंते तक देखिएगा और पेपर में यह एक अच्छा स्कोर भी करना है तो दोस्तो चलिए बतु करते हैं आपके लगू त्री प्रस्नों को पहला प्रतन केया रहा है कि इतिहास जानने के साधनों का वड़न कीजी, यह दोस्तों कोशन ऐसे आतकता है कि इतिहास लेखन में सिक्के एवंब अभिलेक किस प्रकार सायख होते हैं लिखना है, यह कोशन दोस्ता आपको 2019 में पूछा भी जा चुका है, चलि दोस्तों देख लेकिये हैं ये ग्रंध निमलिकित इस प्रकार है पहला धोस्तों आपका आता है व्यदिक साइए थे दूसरा बुढद्धे साइचत तीसरा जैन साइचत इसमां दोस्तों वेड़ की बात किरें तो व्यदिक साइच्थ में आता है रिगवेश, यजुर वेश, सामवेश और बौधिक साहित में दोस्तों पहले चले वैदिक साहित ही देखते हैं पुरा फिर बात आती ब्रामण, आरड़क्य, उपनिसत, वेदांग, पुराड़ और इस्म्रतियां बौधि साहित में दोस्तों बात आती आपके जातक, पिटक, मिलिननद, पहो, दीपवन्थ, महावन्थ, महावस्तु, ललित, विस्तर, बुद्ध चरित्र, सौंधरामवन्थ, दिव्यावदान, मंजुश्री, मूलकप्लप और लंकावतार जैन साहित में दोस्तों आपका आता है परिसिष्ट परवो, भद्र बाहुचरित, आचार अंग, सूत्र, कालिका पुराण, भगवति सूत्र, कथाकोष, त्रिलोक, प्रग्यत्रिट, लोक विबाग, पुड्यांत्रो, कथाकोष, आराधना, कथाकोष, आवश्यक सूत्र और इस्तव विरावली, फिर दोस्तों दूसरा विंद्व आता आपका एतिहासी गरंत, कुछ ऐसे गरंत है जिनमें हमें एतिहासी घटनाओं का पता चलता है, यह था दोस्तों जैसे आपका महाकाब्य हो गया, रामाड और महाभारत ऐसे दों महाकाब्य हैं, जो तक्कालि सामाजिक एवम धार्मिक दसा पर काफी प्रकास डालते हैं प्रमाड से हमें हिंदुओं एवम जवनों और सकों के संगर्ज का पता चलता है माह भारत से हमें प्रहमाड धर्म की स्थिति ग्यात होती है इसके साथ ही सितियन, यूनानी एवम बैक्टिरियन जातियों का भी हमें पता चलता है दूसरा दोस्तों पॉइंट आता का पुराड भारती एतिहातिक कथाओं का सबसे अच्छा क्रमबद विवरड पुराडों से मिलता है पुराडों की संके दोस्तों मारी एठारा है परन्तु इनमें से केवल पांच पुराड मस्त से वायू, विष्णू, ब्रह्माण और भागवत एतियातिक द्रश्ट से विशेद महत्व रखते है सेस में अधिकतर देवी देवताओं की कथाएं, जो काल क्रम में द्रश्ट गोड से नितात ब्रह्म सूचक है तीसरा दोस्तों बिंदू आपका आता अर्शा सात्र कौटिली का अर्शा सात्र तथा पतंजली के महा भाद से ग्रंतों का विशेद महत्व है क्योंकि ये भारत के काल क्रम में उद्धे वेलिस सागर में लंगर का काम देते हैं इनमें प्राप्त सूचना अधिक विश्वस नहीं है चौता बिंदू दोस्तों आपका हर्शा चरित्र है बार्ण ने हर्शा चरित्र की रचना लगबग 620 इसवी में की थी इसमें ततकालीन इतिहात एवं प्राचीन कथाओ का संग्रा है इसमें बाढ ने ना केवल अपने आस्रदाता कन्नोश की राजा हर्थ का चरित्र चित्रड किया है वरंद सात्मी सताबदी के भारत की राजनेतिक, सामाजिक, आर्थिक एवं धार्मिक दसा पर भी प्रकास डाला है पांचना दोस्ता आता आपका राज तरंग्रिनी कल्रण की राज तरंग्रिनी प्रथम ऐसा ग्रंथ है जिन में मतलब जिसे पूर्ड रूप से एतिहासिक कहा जा सकता है इसकी रचना 1148 इस्वी में शुरू की गई थी इसमें कल्रण ने कास्मी में राज वंद का वर्डन किया है चाटा पॉइंट है दोस्ता आपका दीपुवंत एवं महावंत बहुत है साहित में सरवादिक महाजपुड इतिहासिक ग्रंथ दीपुवंत तता महावंत है इन दोनों में सिन्हल लदी कर प्राचीन क्रमबद इतिहात है इसके साथ ही मौर समराथ असोक था उसके वंद के संबन में इन ग्रंथों से परयाप्त ज्यान प्राप्त हो जाता पिर तीसरा दोस्त बिंदू आपका विदेशी विवरण है, अत्यंत प्राचीन काल से भारत का विदेशों से, के साथ मतलब अत्यंत घनिष्ट ब्यापारिक, राजेतिक तथा साथितिक संब्ध रहा है, विदेशी लेखकों और यात्रियों ने भी भारत के विज़े में बह एरोडोट्स ने पांचवी सताबदी इस्वापूरो के पूरो भारत तता भारत राज के संब्ध में लिखा था, टेसियस एक डाक्टर था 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 उसे यात्रियों द्वारा प्राप्त आशय जनक कहानियों के संग्रा करने का बड़ा चाओ था, इसी क्रम में यूनाली ले कर, चीन का भारत के साथ प्राचीन काल से ब्यापारिक था, सांस्कृतिक संबंदर आया, चीनी यात्री फायां 399 इस्वी में भारत आया और उसने लगवक 15 वर्ष तक ब्रहमण करने के पश्यात अपने देश लोटकर अपनी यात्रा का वर्ण किया, इसी प्रकार चीनी य लेका का आगे, तिबद के लामा तारानात में गरंथ के गरंथ मौरेकाल के उपरांथ के इतिहात को जानने में बड़े सायक सिद्ध होते, इनके बिना सक पार्थियर एवं कुशान लोगों के ब्रहमण का पता नहीं चलता, तता बहुत धर्म के इतिहात के पूर्थी इनक कि लोगों की सिति का वड़न क्या है, यह पुस्तक 1033 इस्वी में लिखी गए थी, इसमें हिंदुों के रीति रिवाज विवा तता साहित का अच्छा वड़न है, फिर 25 बिन्दु मार्को पोलू, वेनिस का प्रसी दियात्री मार्को पोलू, 1294 पंचान में इस्वी के लग प्राचीन भारत के थियात को जाने के लिए अभिलेक सबसे अधिक महत्रकूर एवं विस्वसनिये सादन है, अभिलेकों को हम दो भागों में विभक्त कर सकते हैं, यथा देसी एवं विदेसी अभिलेक, देसी अभिलेक को हम पूरा दो भागों में विभक्त कर सकते हैं, असौक के अभीलेख एवं असौक के बाद के लेख, तो सबसे पहले दोस्तों देखेंगे हम लोग असौक के अभीलेख, असौक ने संपूर राज में सिलाओ तता इस्तंबो पर लेख लिख लिखाये थे, यह लेख राजा ज्याग्यों तता गुष्टाओ के रूप में पाय सरकारी तथा गैर सरकारी, सरकारी लेख प्रधांता प्रस्सितियों तथा अथवा भूमिदानों करूप में पाया जाते हैं, प्रस्सितिया राज कवियों द्वारा सब्राटू की प्रसंसा में लिखी गई है, 11. सरकारी लेखों की संख्या सरकारी लेखों की इन में सामाजिक धार में केम प्राजनितिक दसा पर प्रकास पड़ता है तीसरा बिंदू दोस्तों विदेशी लेक है, विदेशी लेक एसिया माइनर में बोख जकोई के लेक में वैदिक देवताओं का लेक है, इस लेक से भारत में प्रविश करने के पूरो आर्यों के परेटन का पता चलता है फिर दोस्तों पांचवा बिंदू देखते मुद्रा, प्राचिन भारत की सियात का ज्यान प्राप्त करने में मुद्राओं से बड़ी सायता मिलती है, इन मुद्राओं का वरगे कराण हम निमने लिखित, रिजिती से कर सकते हैं या था प्राचिन मुद्राओं, प्राचिन का के बाद जो मुद्राय निकली उनसे समराटों के ज्ञान मतलब नाम ग्यात होते कला की द्रश्ट से इन मुद्राव का बहुत महत्व है लगबक 30-40 समराटों एवं समर्गिकों परचे इन मुद्राव से मिलता है इन्होंने लगबक 200 वर्ष तक सासन किया इनका ज्ञान भी इसे परिभासित करते हुए महत्व को इस पश्ट करिए देखे इतिहात की व्यत्पति ठीक है इतिहात सब्द का रूप आंतर है मतलब इतिहात हिस्ट्री सब्द का रूप आंतर है हिस्ट्री सब्द की उत्पति लैटिन धातू हिस्टोरिया से हुई है इन्दी मिसका अरत कतात पर यह है कि समिदाए की राजनेतिक आर्थिक और धार्बिक आधि घटनाओं को इतिहास के माध्यम से छात्रों के सम्मुख इस प्रकार प्रस्तुत किया जाता है कि अतीत का चित्रड उनकी मस्तित्स पटल पर भाती मतलब भाली भाती अंकित हो जाएं इतिहास का जर्म आधिकाल माना जाता है ठीक आधिकालीन माना जाता है सरो प्रतम पांसु इस्वी में पूरो मनुस्त के कारियों एवं विचारों को करम बद्रूप प्रदान करने का प्रयास हेरो डोट्स ने किया इसी कारट हेरो डोट्स को इतिहास का जर्म दाता है या पि वह हमारे संपूर्ड अतीत का पूर्व, मतलब पूर्ड विवरड एवं व्यग्यानिक अध्यन है, अर्थात इतिहास प्राचिन, समय किराजनेतिक, समाजिक, आर्टिक, तता धार्मिक आदि सभी पहुलों का व्यग्यानिक अध्यन है, पंडित जवालल नेरू के सब्दों म महान इतिहास, लेकर अतीत की कलपना को वर्तमान के अंतर दर्शन से देदित करता हुआ आदर्स इतिहास प्रसूत करता है, अर्थात महान इतिहास कार अतीत के प्रकास में वर्तमान की समस्याओं को हल करने का प्रयास करता है, फिर दोस्तों बात होगे आपके रेप्सन, मह के अनुसार इतिहास घटनाओ या उन्नत विचारू का एक सुसब्द विवरण अर्थात इतिहासि घटनाओ को इस प्रकार प्रस्दूश किया जाता है कि अतीज का संपूर इतिहासिक विवरण हमारे मस्तित पटल पर करम बद रूप से अंकित हो जाये संचेप में इतिहास मानों जीवन के विकास का एक सू संगठित, सू सब्द एवं करमबत अध्यन है फिर दोस्तों हेंडरी जानसन के अनुसार बूत कालिन घटनाओ का उलेक ही इतिहास है ठीक ना जोन्स मौदे के अनुसार इतिहास जीवन के अनुसार के एक खाने जो हमें वर्तमान को समझने में बड़ी साहता प्रजान करती देकि दोस्तों कुछ ना कुछ आपको दिवार को याद दो जाने चाहिए नहीं तो कुछ ना कुछ आप पेपर में लिखके आएंगे इतिहास के परिवास आए तो दोस्तों चैंदी जातर कर दोसार लीकिए या प्रयक्षन के अनुसार दोस्तों प्रोपेसर गार के सबढों में या पंटी जवालनेः तिक उसके वासधो क्या है कि आपको उप्यूग्त परिवासों के अधार पर इतिहास का है या सबarez दा इतिहास का महत्व क्यों है या जाने के लिए निम्लिकित बंदु बिंदुओं पर आपको विचार करने है जीवन में सायक है जान व्रद्धी के साधने मांसिक परिपकवता ब्यापक दरिश्टि कोड का विकास बैवारिक जीवन में उपयोगी तेज प्रेम की भावनों को ज इतिहासिक तत्यों को याद करने से छात्री की स्मरण सक्ति का विकास होता है तीसरा पॉइंट है विभिन, राष्ट्यों, समाजों, संस्क्रतियों, परंपराव तथा संस्थाओं का ज्यान प्राप्त होता है चोथा पॉइंट दोस्व विभिन, संस्क्रतियों, तथा महतापूर्ड भूम का निभाते हैं चैटा 200 पॉर्टे वर्तमान की प्रमुक्समस्या जीवकर निर्वा में इतियास महतापूर्ड भूम का निभाता है इतियास से हमें इस समयस्या का सभ geschЙास्या भी मिलता है फिर अगलाको यारा अपनी भारत-यय व्यातरा के दरबार में 9 वर्ष तक रहा उतने अपनी पुस्तक इंडिका में चंद्रगुप्त मौर के प्रसाथ लेवों ततकालीन समाजिक तता आर्थिक तसाओ का महत्पूर विवरड दिया दिखे उतना ही महत्व है उसका उतना ही महत्व है जितना की कौटिले के अर्थ सास रखा है दिखे मेगा सनीज के विवरड के कुछ उलेकनी बात इस प्रकारें पहला 200 पॉइंट पाटली पुत्रे इस्तित्थ मौरेर राज प्रसाथ उतना ही भवपेता जितना इरान की राधानी में बना राज प्रसाथ 27.7.1 प्रसाथन 30 अधिकारियों की एक परिसर द्वारा किया जाता था 3.22 प्रसाथन 30 सदस्यों का एक मंडल करता था जिसमें विविन कार्यों से समन्नी छे समितिया होती थी प्रत्येक समिति में 5 सदस्यों होते थे चोता पंड जहा निर्माड महत कुड उद्योग था, पाच्वा दास प्रता नहीं थी, छटा भवन लकडी के बनते थे, शात्वा पंड दोसो भारती समाज साथ चैतियों में विभक्त था, उसने कुछ अन्य चीजों का भी वड़न किया है, जो उसे आश्य जनक लगे जैसे इस पेड की जड़े तने से उकती है, ठीक है न, इसकी छाया 400 लोग एक साथ रह सकते हैं, जिसका नाम दोस्तों भरगत था, दूसरा बिना मद्दू मक्खी के साथ मिलता है गन्ने से, तीसरा दोस्तों उन, पेड़ों से उकती है, कपास, और 14 दोस्तों पच्छी, जो मनु परिवर्तन हुए आपको बताने हैं, तो पहले जीव की उत्पत्ति, देखे प्रत्वी, पर जीव की उत्पत्ति कब और कैसी हुई, इसका उत्तर देना बड़े कठिन कार है, किरभी वेग्यान को के अनुसार प्रत्वी पर जीवन का विकास निम्न अवस्तों में हुआ है पहला बिन्दू दोस्तों सूच में तसर रीड विहिन जीव की उत्पत्ति, आदी जीव की उत्पत्ति के समद्ध में विद्वान अभी तक किसी एक निश्यत मत पर नहीं पोच सके, परन्तु आदिकास विद्वानों कमा थे कि आज से लगवा 50 करोड वर्स कूरो, पानी म एक कोस्ट की था, इस जीव के उपर विवाजन द्वारा ही अनेक जीव धीरे-धीरे बढ़ते गया, दूसरा दोस्तों पॉइंट आपका आता है कि खोल यूक्त एवं जल, इस्तल, इस्तल चर प्राड़ी, देखे करोडो वर्स पूर के उपरांत इस प्रकार के प्राड़ जैसे केकडे, मेटक तथा रेंगने वाले प्राड़ी सरी सरफ आकर रहने लगे, ये प्राड़ी जल तथा इस्तल दोनों में रहते थे, इसी कारण इन्हें जल इस्तल चर जीव कहा जाता है तीसरा दोसो पॉइंट आपका अंड़ त्रेड़ी के प्राड़ी, जल वायू परिवतन के फलतो रूप कालांतर में इस प्रकार के प्राड़ी दिखाई देने ने लगे, जिनकी उत्पत्ति अंडो थथा बीजय तो हुई थी, इनमें मगर मच बड़े-बड़े सरफ आध प्रमुक थे, इसी काल में डाइनसोर की भाती इतने बड़े जीव जन्तु उत्पन हुए कि उनकी लंबाई 30 मीटर तक थी, फिर दोस अगला पाट आतापका नवचे रेवं इस्तन पाई प्राड़ी के उत्पत्ति, कई करोड वर्स पश्यात, आकात में उड़ने वाले त जन्में गर्ब से भी होने लगा, नवचे प्राड़ी वे चिवडिया तथा इस्तरपाई प्राड़ी में नर्वानर प्राइमिट प्रमुक है, बंदर लंगूर और चिंपैंजी सी स्रेडी में समलित किये जाते हैं, पी 205 बबिल्दू आया मानों की उत्पत्ति, मानों की प्राइमिट नर्वानर से ही आज से लगवक 5 लग वर्थ पूरो ऐसी प्राड़ी का जन्मुआ जो मानों के समान था, धीरे धीरे ये प्राड़ी व्रच्छों से उतर कर अपने पिछले पेरों पर खड़े होकर चलना सीख गें, और धर्ती पर ही रहने लगें, समय के साथ वे अपने प्रियोग भी करने लगें और उनकी बुद्धी का विकास हुआ, इस बुद्धी के बल पर ही मानों आज अपना वर्तमान स्वरू प्राप्त किया है, इस प्रका वर्तमान मानों का विकास पास्चरोडों में हुआ है, पहला दोस्तों हुआता है सूच में वर र कुरा पसाड काल के पेच्छा आकार में छोटे हो गए इस समय प्रकर्ति में अनिक प्रिवर्थिन हुए जिसका प्रभाव मानो जीवन पर पड़ा नए परस्तितिया थे तालमिल बैठने में उसने उपकरड छोटे बनाना प्रारम्ब किया जलब आयू पहली के पेच्छा ग अपने आप ही उगी घासो को एकत्रित करने लगा इन घासो में कई आज के अनाजू की पूर्वच थी इनका प्रयोग मानो ने अपने भोजन में किया इस प्रकार हुआ अब संग्रहग बन गया मानो ने इसी समय कुटे को पालतू बनाय है कुटा मानो का प्रतम पालतू पसू भी है अगला कोश्चन दोस्तो नौ पासाड काली इंबानों की जीवन की विसेशता है आपको बताने देखिए सब कोश्चन आप बना कर भी अच्छे से लिख सकते हैं आपको सिर्फ हैडिंग या दोने चाहिए जैसे दोस्तो नौ पासाड काल के मानों की निमनिकित व पराप्त हुएं इस समय कि हत्यारों में चमकदार पालिस देखने को मिलतीय है पेले कि हत्यारों किया पेच्छा यह सू भिवस्तित एंवन नुकीले तीखे एंवन सुंदर हैं कुछ थियारों में हटी एंवन लकडि की मूट भी पराप्त हुई है इस काल में पईये एवं हतिया का भी प्रयोग होने लगा था इन उपकरणों की सबसे बड़ी सेस्ता है कि ये उपकरण केवल आखेट के लिए निर्मित नहीं किये गए वरन अन्य कार्यों के लिए भी निर्मित है पईये कि अविस्कार ने विभिन दूरी पर बतेवे लोगों को एक दूसरे से मिलवाने का कारे किया वास्तों में यह यूग आधुनिक यातायात का जन्म दाता था फिर दोस्तों क्रसी का प्रारब हो गया ठीक है ना उसके बाद आप लिख सकते हैं पसु पालन अब क्रसी में दोस्तों देख लिए कुछ चीज़े याद रखनें नौ पासाड काल में सिकार के अस्तार पक्रसी एक दरश्टी से मानु इतिहास की क्रांती थी इस काल में दोस्तों ग्यों जो बाजरा मक्का फल साग कपास का उत्पातर होता रहा होगा ऐसा उत्कनत से प्राप्त जानकारी के अंसार हम कह सकते हैं पासाड काल की लोगों ने पौदों के रेसों तथा उनके धागों से कातना शुरू कर दिया और उन्हें बुनकर बस्तर बनाने लगे इसके जानकारी खुदाही से प्राप्त बहुत सी तकलियों तथा करगे से होती है अगला क्यों दोस्तों कहा से क्यों तो पुरा पासाड काल मनिस ने इस काल में पत्तरों के आउज्ण के प्रियों करना शुरू कर दिया था और इसके फलतरूप इनकी भोजन पदती में कुछ बदलावाए पहले मानो व्रचों के फल, कंद और मेवे आती खाकर उजारा करता था इस काल में मनुसे ने औजारों को प्रयोग सिकार के लिए किया तब पश्याद उसके मांसाहरी भोजन की सुरुआत हुई उसने चोटे-चोटे पसवों पच्चियों को मार का खाना सुरू कर दिया चूँकि मनुसे को अभी बर्तनों की जानकारी नहीं हुई थी इसलिवा रोजाना सिकार करके अपना पेट भरता था यही मनुसे का प्रमुक कारे भी उससे में था दोस्तों फिर मध्य पासाड काल में क्या हुआ इस काल में ओजार पहली के पेच्छा अधिक उन्ना दौर परिक्रश्ट हो गये इस काल का प्रमुक ओजार पत्थर के कुलहाडे थे इसके अलावा इस काल में हडड़ी लकड़ी वधातु के ओजारों का निर्माड भी शुरू हो गया भारत के विभिन भागो में पूर्व पासाड काल के जो उपकरण प्राप्त हुए थे उन्हें इस काल के मध्य में रखा गया इसमें विभिन प्रकार के स्क्रेप पटर, यूटीन और बोदक आ दियें इसका निर्माड ब्लेट पर किया गया फलकों की अधिक्ता से होने के कारण मध्य पासाड काल को संस्क्रत के नाम से भी जाना जाता है फिर दोसा बात आती है फिर नौपासाड काल इसकाल में एक और पत्थर के अच्छे आउजार बनने लगे वह दूसरी और मानों ने धातू की कोच कर धातू के आउजार बनाना और उन्हें खेतों में प्रयोग करना सुरू कर दिया ऐसा माना जाता है कि धातू में सरोप्रतम सोने की खोजुई इसके बाद तामबा, रांगा और जस्ते की कोचुई जस्ता और तामबे को मिला कर पीतल बनाया गया यही इस काल ही महान उपलब दी थी धातू का प्रयोग आप उसर तता बरतनों के निर्माण में किया गया अब दूसर अगला कोशना था कि धातू कला का आपको परिशे देने तो नौ पसाड काल, ठीक है धातू कला में देखें नौ पसाड काल का अंत होते होते पत्थरों के साथ साथ धातू का प्रयोग शुरू हो गया धातु में सबसे पहले ताम्वे का प्रयोग वा जिसके कारण इस यूग को तामर पासाड यूग भी कहा गया मानु ने ताम्वे की खानों का पता लगा कर उससे ताम्वा खोद कर निकालना शुरू किया उच्छे तापमान में तामे को प्रिगलाना तता साची की सहायता से धातु द्रोग को विविद रूप देना भी उन्होंने सीख लिया जब मानु विकास की एक और महत्रपूर्ट पोश्थी देरे-देरे मानु ने तामे वा जस्ते को मिलाकर मिस्ति धातु कांसा बनाना सीख लिया पिर मानु जीवन की उसकी प्रगति एवं संगरत की कहानी है प्रारंविक मानु ने अपनी समस्याओं से जूस्ते हुए अपने को जीवित रखा अपनी उन्नती एवं अपने को सब्य बनाया फिर अगला question दोस्तो प्राग एतियासिक काल तथा एतियासिक काल में अंतर आपको लिखना है ठीक है न तो प्राग एतियासिक तथा एतियासिक काल का अंतर आगते सीर्ष्टकों के अंतर पर इस प्रश्ट किया जा सकता है पहला दूसर पॉइंट आता आपका अर्थ संबंदी अंतर प्राग एतिहासिक सब्द प्राग प्राग प्लस एतिहासिक से बना है जिसका काल की जानकारी के लिए कोई लिखित वह प्रमाडिक साधन उपलब्द नहीं है उसे प्राग एतिहासिक काल कहते हैं दूसरी ओर जिस सामगरी परयाप प्रमाडिक है इसके विक्री दोस्तों प्रागे 83 काल की इसे सामगरी का ग्यान अनुमान पर आधारित है ठीक ना अधिक आधारित है अगला क्वेशन दोस्तों लोग यूग का संचित तो आपको विवर्ट देना है तो दोस्तों इसका उत्तर कैसे प्रंतु उत्तर भारत में तामरकाल के बाद इसका प्रयोग आरब्ब हुआ था, विद्वानों का मानना के उत्तर भारत में इसका प्रयोग ईसा से लगबग, एक हजार वर्स पूर आरब्ब हुआ था, यह अनुमान भी लगाया कि लोहकाल के लोग पामिर पठार की ओर से आ लोहों से मनिस्व की जीवन का वैज्ञानिक विकास प्रारंब हुआ और उसके जीवन में बहुत बड़े क्रांति कारी परिवर्तन होने लगे मनिस्व की जीवन को सुक में बनाने तथा इसकी सब्च अधा एवं संस्कृति की उन्नती में किसी अने धातू से उतनी नहीं मिली जितने 200 ल्हव से मिल तो दोस्तोब बात ठीरिग आज का अगला परतन। तो दोस्तों अगला कोशिन क्यार आपका कि नदियों के किनारे सबेताओं के अभ्यूदे के कारण आपको बताने हैं तो बहुत ही अच्छा कोशिन है देखते हैं संसार की मानों सबेताओं को विकात नदियों की घाटियों में ही क्यों हुआ था वास्तों में नदी योकी घाटियों में सबेताओं के विक्सित होने के निम दिखित कारण दें पहला कारण दोस्तों नदीयों की घाटियों की भूमी उपजाओं होने के कारण वहां मनिस्यों और पसुओं के लिए भोजन तथा चारा पर्याप्त मात्रा में और सुगंता से मिलने लगा दूसरा पॉइंट तर नदियों के किनारे पर क्रसी एवं दैनिक उप्यों के लिए पानी और मकान हेतु गीली मिट्टी सुलम हुई तीसरा एक नदियों के किनारे मनिस्य की खेती के लिए बिना किसी कटनाई के सिचाई के साधन भी उपलब्द हो गये और नदियों ने उसे आवगमन की सुविधाय भी प्रदान किये चोता पॉइंटे दोसो नदियों के किनारे की जलवाई ने भी मानो की अपनी सब्यता व संस्कृति विकास का उसार प्रदान किया पांचों पॉइंटे की नदियों में प्रतिवर्श बार आती थी जिससे भूमी उपजावपन बढ़ जाता था चाटा पॉइंट दोसो नदियों नदि घाटियों में विबिन सुधाय उपलब होने से पहले गावों का और तत्पशाद नगरों का विकास होने में भी सहता प्राप्त हुई इन सभी कारणों के फलतोरूफी विस्व की प्राचिंतम सब्वेताओं का विकास नदियों की घाटियों में ही हुआ नदि घाटियों में विक्सित होने के कारण इन सब्वेताओं को नदि घाटि की सब्वेता कहा जाता है अगला कोशन दोस्तों की सिंदु घार्टी की सब्वेता की आर्थिक धार्मित तथा नगरी बेवस्थाओं के विशे में तीन दिन पंगती आपको लिखना है सबसे पहले बात होगे आपकी आर्थिक दशा करसी ग्यों जो कपास, राई, मटर, खजूर, अनार, आदी की खेती की जाती थी पसुपालन में करसी के पश्चा दोस्तों पसुपालन सिंदु वाचियों का परमुक पेशा था ये लोग बैल, उट, भैथ, बेड, गदे, बकली, सुवर, हाती, कुट्टे, बिल्ली आदी पालते थे बेवसा है, अस्त्र, सस्त्र, पात्र, वस्त्र, आबोशड, बढ़ाई तता सिल्प समंदी बेवसा है, प्रचलन में थे, सिंदु वाचियों के विदेशों से बैपारिक संबन्द थे फिर दोस्ता था, नापतौल के सादर, नापतौल के लिए दोस्तों सीपी के तुकडे तथा बासु के प्रयोग किया जाता था अब अगला पॉइट आता आपका धार्मिक तता, मातर देवी की उपातना, सियों की उपातना, लिंग तता योनी की उपातना, व्रच तता पसुओ की उपातना, व्रचों में पीपल, महुआ, तुलसी, पसुओ में कूबडवाला बैल तता साब की उपातना भी की जाते थ सड़ के लंबी चोड़ी तथा एक दूसरे को समकोड पर काड़ती थी नगर आधुनिक ब्योसाइक ठीक दोस्तों सैलिपन निर्मिस थे अब बात आएगी दोस्ता आपका भवन निर्माड सड़कों तथा गलियों के दोनों और भवनों का निर्माड एक पंक्ति में कच्ची तटा पक्की इतों के द्वरत किया जाता था भवएन में रसुई गर इसनान गर आगंत तटा सारवजिनिक इसनानागार उत्खनन खे मोहन जोड़ों में सरवादिक विसाज सारवजनिक इसनानागार ग्रेट बात प्राप्त हुआ है मतलब नहाते से जान लो सिंदु अबिता की प्रमुख विसेशता है आपको बतानी मतलब पूराने साहर की कोच पहले दोसों सन 1921 की बात है जब भारत में अंग्रेजों का राज था इसी वर्थ पुरातत वादियों ने पंजाब प्रांत में हडपा नामक इस थल्क से एक खंडार की कोच की इस खंडार के प्राप्त विदों ने इस इस थलों की विस्तरत खुदाई की तो नीचे दबा हुआ पूरा का पूरा सहर निकलाया लोग नीचे उतर कर उसकी गलियों में घूमने लगे उन्होंने देखा कि घरों में उतरने के लिए सीडिया बनिये मानो आज के घरों और सहरों के बीचों बीच ठीक तो सुब चोड़िश सड़कें ऐसी जैसे आज सहरों में बनती हैं इतना बड़ा सहर यहां कितने लोग रहते होंगे जब यह कोजबीन की गए तो पता चला कि यह दबा हुआ सहर बहुत ही पुरान है आशर तो तब हुआ जब पता चला कि यह सहर चार-पांच हजार साल पुरान है उस समय यह माना जाता था कि चार-पांच हजार साल पहले लोग खेती करके पसु पालकर यह सिकार आदी करके जीवन या पन करते थे, क्या इतने पुराने समय में भी सहर बन गयते, पहला सवाल ये खड़ा हुआ, उनके बचे कुछे निसान देखकर हमें यह जरूर पता लग जाता है कि सिकारी मानों और सुरू कि गावों की सुल्ला में सहर के लोगों का जीवन बदल गया था, धीरे किरे दोस्तों आगे और खोज हुए, कई जगों पर खुदाई की गए तो पता चला कि उस समय एक नहीं, दो नहीं, कई सहर थें, वे खासकर एक बड़ी नदी और उसमें मिलने वाली छोटी नदियों की घाटी में बसे हुए थें, बहुत से सहर जहां बसे थे हुआ, इला की इमार थे, खुदाई कनेक पर सहरों में कई तरह की बड़ी इमारतु मिली जो आयताकार थी, कई दो मंजला घर थे, अमीरों की कोठिया थी, गरीब कारी गरों के छोटी छोटे घर थे, सहर की सड़के गाउं की गलियों की तरह तेड़ी मेडी नहीं थी, फिल्कुल सीध पूरा सहर जाल के जैसे ब्योस्तित्या सड़कों के किनारे पक्की नलिया, ठीक दोसर नालिया थी, सोचिए उस समय पकी नलिया, हर गाउं की नलिया बड़े नलों से मिल जाती थी, सिंदु घाटी के सहरों की खुदाई में पक्के घरों के अलावा बड़े बड़े इससे पता चलता है कि मोहन जोड़ों के लोग सफाई और सोचता के प्रती जागुरूप थे, खुदाई में तामब्या और कांसे की बनी हुई कुलहडी, दरपड, आरी, गंगिया उस तरह प्राप्त हुए, इसका मतलब यहा हुआ कि सिंदु घाटी के लोग चमीन में से दातु निकालने और उसे साब कनने तता गलाकर चीजे बनाने के तरीके से प्रीशित थे, कांसा, तामब्या और जस्ता को मिला कर बनाए गई धातु है, आश्चर की बात तो यह है कि दातु की चीजे बनाने के साथ लोग पثर के औल्जार भी बनायकरते थे, इसका कारण से आगिया था कि तामबा वह कांसा जैसे धात्वें पत्थर की सुनला में बहुत यदिक मजबूत नहीं थी यह धात्वें हर जगह आसानी से मिल भी नहीं पा रही थी इसलिए लोग कई आउजारों पहले की तरह पत्थर ही बनाते रहें बैपार क्या बैपार हुआ दोस्तो देखे दोस्तों अब इसको हम बहुत ही आपको डीपली से दिखा रहें पढ़ाने हैं लेकिन दोस्तों आपको वहाँ पर सौट कटी लिखना है क्योंकि कोशन आपका दो नम्मर से ज़्यादा कर नहीं आएगा लग उत्तरी ठीक है न तो सिंदु घाटी की नगरों से पत् अचान बनी रहे तौल और नाप के लिए बठ खरे और प्रेमाने का प्रयोग करते थे ऐसी मुहरे दूसरी देशों में भी पाई कहीं हैं खासकर मोसो पोटामिया इराक देश में लगता है कि उन दिनों इराक और सिंदु घाटी के सहरों के बीच भी बैपार होता था अब पर असल उस समय की लिखावट है उनके अच्छरों चित्रों जैसे लगते थे विद्दमान आज भी इस लिखावट को नहीं पढ़ पाएं इसलिए सिंदु घाटी के बारे में जो कुछ भी बाते हम जाते हैं वे एक खुदाई से मिले औस्देशों के आधार पर ही हैं सिर रहे उसके चारुतरब कई जानवर बने यह कोई देवतारा होगा सायद सिंदु आसी उसे पसुओं को देवता मान कर पूछते थे इसके अलावा कुस मोरों पर पीपल की पत्तिया और साब की आकरतिया जैसी भी बनी मिली सायद वे इन सब की पूजा करते थे इन बातों का हम अंदाजा लगा सकते हैं पकी तरह से नहीं कह सकते हैं फिर दोस्तों बात आती है सहरों का खत्म हो जाना आसे चार पाच हजार साल पहले सिंदु घाटी में नगर बने वे थे यह नगर लगबग एक हजार साल तक बने रहे फिर किसी कारट से उजड़ गये मिटी में अगला कोशन दोस्तों मिस्र की सबेता की प्रमुक्य से मताने ने ही मिस्र की सबेता सबसे पहले दोस्तों बात हो कि आपके समाजिक जीवन की सबेता के समाज में उच्ष वर्ग मध्यमवर्ग निमवर्ग और दाट वर्ग के रूप में क्यार sarà serait प्रत्र 303 वर्गों का जीवन सुकी एवन सपन्न था जबकी चतुर वर्ग के लोगों का जीवन कश्ट में था नार्य को समाज में समाज जनक इस्थान प्राप्ता मात्र सतात्मत प्रडाली के प्रचलेंद से इतरिया पूरसों पर सासन करती थी चुद्ध न्रत्य संगीत मिस्र के लोगों के मनरुणंजन के साधन थे अब फिर बात आए कि आपके सासन बेऊसता मिस्र के सासन में समराथ को सर्वोच इस्थान ठाप था मिस्र के राजा फराओ कहलाते थे समराथ सर्वोच की सेनापती और प्रमुक नियाधीस होता था राजा ही सासन के लिए विहूं मटर चुवार पाजरा कपास अंगूर तता जैतून की फतले उगाई जाती थी यहां गाय बैल भीड बकरी और भैस आधी पसू पाले जाती थे उसके बाद दोस्तों बात करेंगे सीधे चौता पॉइंट वस्तुकला और सिल्पकला मिस्र की सब्यता में दोस्तों ध दोस्तों ना विए जाती लोगों ने विज्ण की चत् से बन ही की गला मिस्रकी सब्यता की लोग अनेक देवी देवताविकी पुझा करते थे हॉरस और एटन इनके सबसे बड़े प्रमुक देवता थे यह लोग प्रस्तवी आकाउप, देवता और चंद्रमा की उपातना भी करते थे, इनके पिरामिट पुना जनम में इनकी पक्की आस्ता के प्रतीक थे, अबु सिंबल और कुनार्ग के मंदिर, इनके पूजा इस्तर थे, इस्पंस की मूर्ती, मूर्ती कला तथा उत्क्रेश्ट नमूना है, अगला कोशन दोस्तों मिस्र सबेता को न महा के प्रमुक्ष नदी, नील नदी के किनारे की हुआ था, मिस्र अफ्रीका महादीप के उत्तरी पूर्वी भाग मिस्तिते, मिस्र के उत्तर में भूमति सागर तथा पूर में लाल सागर है, मिस्र के दच्छेट पच्छमी में रेकिस्थान है, मिस्र के बीश में नील न से नहरे भी निकाली जिन से मिस्र के प्रतेक छेत्र को जल क्या पूर्थी होती है यदि नील नदी मिस्र में ना होती तो मिस्र का सारा छेत्र रेगिस्तान हो जाता अतम मिस्र के निवासी नील नदी की पूझा भी करते थे इसी कारण मिस्र की नील नदी मतलब मिस्र को नील को बढ़र करिए यह देकि 2019 में कैसा प्रस्ट पूछा गया था कि गिजा का पिरामीड संसार के आश्यर जन्हक इस मार्कों में क्यों गिरा जाता है तो दो पिरामीड को बनाने में एक लाग बीस हजार आदमियों के बीस वर्स तक कार किया था पिरामीड के नीचे प्रत्वी में बड़े बड़े कमरे बने गए हैं इनमें से एक कमरे में समराट पेर ओखाप्र का सव रखा गया था वास्तुकला के द्रश्ट से इसे अजूबा इस म उदर चित्र हैं जिन से मित्र की सब्वेता से संबंदित अनेक जानकारी प्राप्त होती हैं कि दोस्तों फिर उसके बाद बात करेंगी इसी में कि दुनिया के साथ प्राचीन आश्चरों में ते एक इसमारक हैं जिसे काल प्रवा भी खत्म नहीं कर सका 43 सु वर्सों तक य जा 13 एकड में फैल लगुए हैं अगला कोशन दोस्तों चीनी सब्वेता की प्रमुख विसेशता हैं आपको बतानी हैं क्या क्या आए देखते हैं देकि चीन की सब्वेता विसुकिया अनेक देशों के समान हांगो नदी की घाटी में विक्सित हुई थी इस सब्वेता की सब्यूसे इस सेच्ता हैं निम्लिखी थे समाज की जीवन पर दोस्तों देखेंगे प्राचीन काल में चीन का समाज चार वर्गों में विवाजित था पहला बुध्धि जीवी वर्ग, दूसरा वैपारी वर्ग, तीसरा कारिगर एवं कलाकार वर्ग, चोथा दोस्तों क्र अच्छी थी, चीनी समाज में सहयोक्त परिवार की उग प्रसा प्रच लेती है पिर दोसरा बिद्वाता आपका सांस्क्रितिक इस्ति थी चीनी सब्वेता में सांस्क्रितिक उन्नति भी देखने को मिलती है चीन में भावन निर्माड मूर्थिकला का समुचीत विकास हुआ चीन के इतिहास में सर्वर्थम इस मारक चीन की विशाल दिवार है यह दिवार विस्व के महान आशरों में से एक मानी जाती है तीसरा पांट इस दोस्तो धार्मिक जीवन चीन की सब्वेता के प्रारंब में धर्म का विसेश महत्व नहीं था किन्तु चीनी लोग जीवनें फिर बात करेंगे विज्ञान का विकास देखें दोस्तों यह सब आप बना के लिख सकते हैं किसी का भी अगर आपको समझ में नहीं आ रहा उस तो में तो विज्ञान दोस्तों देखते ही जरूरी है कि विज्ञानिक द्रश्ट से चीन ने महत्पूर उपलब्द के बारे में संचेप में लिखिए हैं चीन के दो प्रमुग दार्तनिक इवम धर्म सुधारक से लोस से और कन्फू सीयस ठीक दोस इनका नाव आप देखके लिखके याद कर लीजे पर में आसे कोशन बन सकते हैं अगला कोशन मोसो पुट्टा में कि सब्यता को समझाईए देखें यह विशु की प्राचिंता सब्यताओं में से एक है यूनानी भासा में मोसो पुट्टा में सब्यता कारत होता है जल का मद्य छेत्र ठीक है न फिर दोस्तों बात करें कि यह सब्यता इराग की दजला और फरात नामक दो नदियों के मद्य के छेत्र में विक्सित ह काल किसे कहते हूं तो वैदिक काल दोस्तों क्या है पंद्रास इसा पूरो से लेके 1000 इसा पूरो तक सिंदु सब्यता के पश्यात वैदिक सब्यता को भारती सब्यता एवं संस्कृति का आधार इस्तम बाना जाता है इस सब्यता और संस्कृति के निर्मताओं को या वैदिक काल के संग्या दी जाती है क्योंकि इस काल में वेदों की रशना की गई थी वेदों का रचना काल एक विवादासमक प्रस्न है किंतू अधिकांस विद्वान और रिगवेद की रचना 1500 इसा पूरो से लेके 1000 इसा पूरो के मद्य तथा अन्य वेदों की रचना इ परिवार के प्रधान कुलब के समान ही ग्राम के प्रधान को ग्राम रड़ी कहा जाता था यह अत्यंत महजपुडपत था क्योंकि ग्राम रड़ी ही ग्राम का एक मात्र प्रसातनिक अधिकारी होता था फिर दोस्तो बात आती विस अनिक ग्रामों को मिलाकर एक विस बनाया जाता था विस के सर्वोच अधिकारी को विस पती कहा जाता था प्र दोस्थ बत आती ऑपको जन की आनेक देशों को मिलाकर जन का दिनमाड होता था, जन के सरवोज उपादिकारी को रच्छक कहा जाता था, फिर बत आती राष्ट, देश अथवार राध्ये को राष्ट कहा जाता था, अगला कोशन दोस्तों वैदिक काल किसे कहते हैं आपको ये बताना है तो उत्तर वैदिक काल ठीके दोस्तों अभी था हमने वैदिक काल देगा का था इस बार दोस्तों बात होगे आपके उत्तर वैदिक काल की तो इसकी दोस्तों जो समय सीमा 1000 इसा पूरु से लेके 600 इसा पूरु तक देखे रिगवैदी काल के पश्याथ के काल का उत्तरवैदी काल के नाम से जाना जाता है उत्तरवैदी काल के ज्यान के लिए हमें जयेजूर्वेग सामित अथरवेद की सैंड़ताओ ब्रामण ग्रंतो आरेड़क एवाँ उपनिसत ग्रंतों से जानकारी प्राप्त होती है ठीक है सबसे पहले दोस्तो वेद उपवेद और उनकी रचनाकार रिक वेद दोस्तो आयूर वेदे और रचनाकार दोस्तो धनवंतरी याजुरवेद दोस्त किसका है यह आप धनूरवेदु, विश्वामित्रण साव्वेद्धोस क्या है ? गांतरववेद्धे है भरम्रत मुलिक के द्वारा रशनाकारिम के और अथरवेद दोस्त क्या है ? सल्पसात्र विश्व कर्माइद के रचनागा फिर दोस्व अगला प्रतन है कि उस्तरवैदिक कालीन आर्थिक सता धार्मिक दसा का संचेत आपको वड़न करना है तो वही वही फिर से बात होगी आप क्रिसी को लेकर दोस्ता अब इसमें डिफाइन करेंगे पसुपालन में क क्या होता है देखिए यह सब कोशन देखिए जब पेपर में आ तो आपको कुछ चीज़े याद रखनी है आप इसको डिफाइन कैसे करेंगे लिखेंगे कैसे कुछ पॉइंट इसको याद रखिए क्रिसी लिखना या पसुपालन लिखेंगे लिखेंगे फिर बात आगे आपको द्योग धंदे कैसे थे वाड़िजे एवं वैपार कैसे थे वैपार ही याद रख लिजेगा धार्मिक दसाय कैसी थी दोस्तों तो ऐसे आप बना कर लिख सकते हैं ठीक है से कुश्चन को जिसका स्क्रीन सॉट लेकर आप दोस्ते को पढ़ सकते हैं अब अगले को जीन को आगे अगे आप चलेंगे ठीक है ऐसे कोश्चन आपको बना कर लिखेंगे तो ही अच्छे सा आप नमर पासकते हैं यह गों का यहाँ पर महत्व क्या था जिसे धार्मिक दसा में आता फिर आता पाता है आपका ठीक है फिर दर्सन आता आता आपका क्यूकि दो नमर आपको नमर नहीं मिलेगा नमिन देवताओं का उधे ठीक है उसके बाद हम अगला कोशन देखेंगे कि मानों का संपूर जीवन किन चार आत्रमों में विबक्त था प्रतियक आत्रम के अवधी कितनी निशीती संचे में आपको लिखना है तो अच्छा कोशन है दोस्ते यह आत्रम ब्योस्ता उत्तरवैदी कालीन आत्रम ब्योस्ता समाज की स्रेश्ट ब्योस्ता थी मनुस्य के जीवन के आयू अनुमानी सो वर्थ मानकर चार आत्रम निर्धारण किये कहते जिता ब्रहमचर ग्रहस्त वानप्रस्त और सन्यात ब्रहमचर आत्रम में व्यक्ति विद सिकंदर के आक्नमर्ण का भारत पर क्या प्रवावपड़ा? 2019 की कुशन उच्छा जा चुका है. तो देखेंगे सिकंदर के आक्नमर्ण का भारत पर काफी प्रवावपड़ा वास्तों में या प्रवाव अनिक छेत्रों में दर्सित भी होता है. इतिहात की तिथी राजनीतिक एकता का प्रारम ततकालिन उत्तरी भारत के अने छोटे-छोटे राजों का विले पूरा सता आंभी के राज्यों में ही हो गया अपिछा करत राज विस्तरत तता राज नितिक द्रश्क से एक जूट होने लगें युनानी राजों के स्थापना पश्यमी पंजाब सिंद आदि स्वीमान तवर्ती प्रांतों में युनानी राजों के स्थापना हुई दोषपूर युद्ध विधि का ज्यान भारतियों को जैन धरम के प्रमुक्सिद्सांतों के संचित व्रण इस प्रकार, पहले दोस्तों आपका आता है इस्वर में आविश्वात, जैन धरम, क्या मताव लंबी इस्वर को स्रेश्थित का निर्माथा एवें पालन करता नहीं मानते हैं, यह धरमmeal संसार के kisी स्रजन कार की रचना नहीं मानता है महावीड स्वामी के अनुसार इसवर नाम की ऐसी सस्ता नहीं है जो जीव जंतूद के सुख या दुख का निरधारा को स्वा करमों के अंडूपी लोगों को दुख और सुख मिलता है दूसरा दोस्तों वेदों में अंदविश्वात या अविश्वात वेदों में मतलब अविश्वात हैं जैन धर्म के अनुव याई वेदों में विश्वात नहीं करते हैं देखिए जयन धर्म के मुखी सिद्धान त्री रत्ने के नाम से प्रसीद्धे दोस्ति इसको याद रखना आपको सम्वेक ग्यान, सम्वेक दर्सन और सम्वेक चरित्र ठीकिए त्री रत्ने देखिए आपका दोस्तों ग्यान दर्सन और चरित्र आत्मा में मूल रूप से न प्रफम स्रीडि पंच महावरत जैन धर्म के अनुसार मोच प्राप्ति के लिए पांच अन्य निमों का पालन करना भी आवश्यक है इन्हें पांच अड़ वृत्त भी कहा जाता यह निमने प्रकार है पहला दोत आता आइंसा इसका अर्थ होता है जीवों के प्रती दया का ब करना तता चोरी की योजनाय ना बनाना चौथा पॉइंट है दोस्व अपरी ग्रह इसका अर्थ है कि सांसारे क्वस्तों का संक्रह करने के मुंग को छोड़ देना चाहिए पांच वाय ब्रह्म चर्य इसका अर्थ है कि इंद्रियों को वस में करते वेश सचरित्र जीवन ब अधात मन में विचार कर लेने से सुब या असुब कर्मों का बंदन हो जाता है जिया दोस्ता आपको काफी बाते मन में सोचते होंगे न तो वही चीज़े उसके बात अगला प्रस्त हमारा क्या रहा है कि त्री रत्न और अश्टांगिक मार्ग क्या है या किंद्स संबंद अधिता दोस्ति यह आपको बता रहें देखें त्री रत्न जैन धर्म में वड़ित त्री रत्ने संब्यक विश्वात संब्यक ज्ञान इवं संब्यक आतिरण कि इनके पालन में जैन दोस्ते विश्वात रखते थे अब फिर बात आती अश्टांगिक मार्ग यह सुक निर अर्थात हिंसा दो एक राग वातन तथा दूर्भावनों का त्याग…. चोथा दोस्त संब्यक कर्म अर्थात विश्वातन से रहीत कारे करना चाहिए। प्रत्यक जीव का प्रत्यक जीव को अपने प्रिस्ण मो और इमानदारी सरी थनो पाल्जन करना चाहिए। के दिखते हैं, देखते हैं. इसम्मरी के प्राचीन भारत में साकर गड़ राज्य कपिलवस्तु के राजा सुद्धोधन के पुत्र गौतम सिधार्थ बुद्ध ने बहुत धर्म का प्रतिपादन किया ज्यान की प्राप्ति के बाद गौतम बुद्ध ने लगबख 44 वरत तक अपने धर्म का प्रचार किया समराठ असोग और समराठ कनिश ने बहुत धर्म को सनच्छर प्रदान किया और इनके विचार के लिए विदेशों में भी अपने धर्म प्रचारक भेजे गौतम बुद्ध की म्रत्यु के बाद यह धर्म भी संप्रदाव का हीन्यान और महायान में बढ़ गया बहुत धर्म का पवित्र ग्रंत त्रिपीटक है जिसे गौतम बुद्ध ने धर्म उप्देश संगरिष है ठीक न उसके बाद हो समरा अगला प्रसम है कि बहुत धर्म के उदैक के प्रमुक कारण आपको बताने कि बहुत धर्म उदैक कैसी हुआ क्या क्या चीजे थी देखे दोससों बहुत धर्म के उद्य के प्रमुख कारण। चीटी सताब्ब ₹था अंधिविश्वासों का बोल बाला होने से साधारण जनता एक सीध्या और सरल धर्म के प्रतिछा करने लगी थी, दूसरा दोसर यगोत अथा कर्म कांडो की बहुलता, इस समय धर्म पर ब्रहांबडों का प्रभुत इस्थापित हो गया था, उनके त्वारा प्रचली दीरग काली जगोत अथा जेटिल कर्म कांडों से जनता उप चुकी थी, अथा हुआ उनसे उबरने के लिए प्रयास कर रही थी, तीसरा दोसर जाती प्रथा की कठोर था, इस काल में जाती प्रथा अत्य दिक कठोर हो चुकी थी, सबाज में सुद्रों की इस्तिति बड़ी सोच और धर्म की छेत्र में उनका कोई स्तान नहीं था, अथा निम्न जातियों की लोग ने एकने धर्म की खोज में लगे थे, फिर अगला कोशन दोस्तों मौरे समाज के पतन के क्या कारण थे आपको बताना है, तो वंतन उगत सामराज तब ही तक बने रहते हैं जब तक योग जो मौरे समराज में सेना पती था ने मौरे समराज पर कपजा कर लिया, इस प्रकार मौरे समराज का पतन हो गया, अगला कोशन दोस्तों सौर मंडल से आपका क्या तात पर है यह आपको बताना है, देखिए जिस प्रकार आपका अपना परिवार है, जिसमें दादा दादी मम्मी पापा भाई बन आ दिये उसी फ्रकार दोस्तों सूर्य का भी अपना परिवार है सूर्य अपने परिवार का मुख्या है और अपने परिवार के सबी सदस्यों को उसमा हुआ प्रकात देता है ग्रह, उपग्रह, छूद्रग्रह और उल्कापिंड इस परिवार के सतते हैं सूर के मुक्या होने के कारण इस परिवार को सौर परिवार या सौर मंडल कहते हैं हमारे सौर मंडल में दोस्तो आठ ग्रह है बुद्ध, सुक्र, प्रत्वी, मंगल, ब्रासपती, सनी, अरूर तथा वरूर अगला कोश्चन दोसे उलका पिंड क्या होता देखें सूरी के चारों तरफ चक्का लगाने वाले पत्थर के छोटी छोटे टुकडों को उलका पिंड कहते हैं, ये कभी-कभी प्रत्वी के इतने निकट आ जाते हैं कि प्रत्वी के वायो मंडल के साथ रगाड का जलने लगते हैं और जल का प्रत्वी पर गिर जाते हैं इस प्रक्रिया में चमकदार प्रकास उत्पन होता है अगला question तो से क्या है, नीला ग्रा कीसे कने हैं, और इसे नीला ग्रा क्यों कहाजाते हैं, यह भी बताना है, तो यह ऐसा question मां सकता है, कि प्रत्वी को नीला ग्रा क्यों कैते हैं जीज़ी पर हम लिवास करते हैं भी एक ग्रावा है यह दूरी के करम में सुर्ट से तीसरे स्थान पर है आकार में सौर मंडल का पाज बढ़ा ग्राय है यदि प्रत्वी सुर्व के अधिक निकट होती तो बहुत अधिक आपके कारण यहां जीवन संभाव नहीं होता यदि अधिक दूरी पर होती ठीक है दोस्तो तो अधिक ठंड के कारण यहां कुछ जीवधारी ना होता बतलो ज्यादा दूरी पर होता तो भी दिककत है और ज् जल की मात्रा दिखे इस कारण अंत्रिस से देखने पर या नीले रंग की दिखाई देती है इसलिए दोस्तों प्रेश्वी को हम नीला ग्राय भी कहते हैं क्रें अगला कोश्ड दोस्तों क्या सौर मंडल में सूरी की स्तिति क्या यह बताना है यह सौर मंडल के केंद्र पर इस्तित हैं और सभी गरा उपख्रा वचुद्र गरा निरनतर इसके चकर लगाते रहते हैं सूर्य हाइड्रोजन हीलियम जैसी बहुत सी कर्मगैसों से बना है जो लगाता है जलती रहती है ठीक है दोस्तों याद रखने है किसे बना है आपका सूर्य हाइड्रोजन हीलियम देखे सौर मंडल में सूरी ही प्रकास वब उर्जा का एक मात्र सुरोत है सूरी हमारी प्रत्वी से लगबग 15 क्रोड किलो मेटर दूर है इस कारण इसका प्रकास आठ दस्मलों तीन मिनट में प्रत्वी तक पोचता है और प्रकास की जड़ जाल दोस्व कितनी आपकी 30 मज़ किलो मेटर प्रतित सेकेंड सोच़ी सपीड की धीद फ्रकास सूरी से प्रस्वी तक आता है अगला कोशन दोस्व क्या है सूर्य ग्रहट की सिति कब होती है तो अमा वश्या के दिन दोस्तो सूर्य और प्रत्वी के बीच चंद्रमा आ जाता है चंद्रमा की छाय प्रत्वी पर पढ़ने लगती है इस इस्थिति में सूर्य हमें वह भाग दिखाई नहीं पढ़ता जो चंद्रमा से ढग जाता है इस इस्ति को सूर्य ग्राड करते हैं प्रत्वी के जिस छेतर में चंद्रमा को सूर्य पूरी तरह अबुर्द कर देता है उस छेतर को दोस्तों पूर सूर्य ग्राड दिखाई देता है इसी प्रकार हुआ चेतर जो चंद्रमा के उपचाय में है वहाँ पर सूरे केवल आंतिक रूप से दिखाई देता है, ऐसे इस्थान को खंड सूर ग्राड पड़ता है, यदि चंद्रमा की प्रचाय का केवल छोरी प्रत्वी को छूता है, तो वल्या का सूर ग्राड पड़ता है अगला कोशन दोस्तों क्या ग्रह और उपग्रह से आप क्या समझते इस परश्टे करना है ग्रह दोस्तों वह खगोली पिंड जो प्रत्वी मतलब जो सूरी की परिक्रमार निशित पत्पर करता है दूसरे ग्रह की कछ्छा का अथिक्रमार ना करें ठीक नहीं यह ग्रह है मांचित्र क्या है मांचित्र के दो प्रयोग आपको लिखने है 2019 में कुश्चन आया था यह तो पहले मांचित्र का अर्थक्रम समझते आते हैं मैप गूगल मैप आपने दोस्तों देखा ना फोन में चलाते हूं मैप आता होगा देकिस सब्द लेटिन भासा कि मैपा मैपा का अर्थ है कपड़े का उरुमाल मैप सब्द मैपा का ही बदला हुआ सब्द है प्राचिन काल में मांचित्र कपड़े पर ही बनाया जाते थे मार्सल दूयूप के निवासी तानियों ताड़ पत्रों तथा सीपो द्वारा मांचित्र बनाते थे मिस्ट्रवासियों आसानी साब लोग बना के लिख दीजेगा फिर्दों से बता सकते हैं मालचीतर का क्या महात्व मैं आपका मतलब तो यह सब चीजे आसानी साब लिख सकते हैं दो नमर में ठीक है न उसके बाद दोस्तों देखते हैं ऐसे कोशन जो आपको समझ मना रहें और नए कोशन है कुछ जैसे कि अच्छांत रेखा किसे कहते हैं देखे कुछ रेखा है तोनों द्रुगों को मिलाती हुई अर्ध व्रत्ताकार बनी होती है इन्हें देसांतर लॉंग कि नक्से परबनी रेखाओं की सयाता से जादते हैं अगर ग्लोब और माचितर पर ये रेखाओं ना बनाई जाय तो हम प्रत्वी पर इस्तिति ठीक नहीं इस्तितिस्तानों की सई इस्तिति नहीं बता पाएंगे फिर दोस्तों बात करेंगे अगला कुशन हमारा क्या है कि विषगति देशांतर रेखाएं किसे कलते हैं तो देशांतर रेकां दोस्तों देखेंगे गलोब पर दुरोब पर एक बिंदु है दोनों दुरोब को मिलाती भी खीची जाने वाली कालपनीक रेखा sutं को को देशांतर रेखा कहते हैं, यह रेखाएं गलोब पर अर्ध व्रत बनाती हैं, जरूब बिंदु के 4 और अधिक्तम 360 डिग्री का कोड़ बन सकता है, अथा देशांतर रेखाओ, की कुल संक्या 360 होती है, इन्हें डिग्री के अंतराल पर अगर खीचा जाये तो, गलोब पर लेखाएं खीची जा सकती हैं, अब दोस्तों देखते हैं ऐसका अग्ला प्रसन, तो दोस्तों अग्ला क slी क्या आख कंटा है कि अंतर राश्टि तिथी रेखा किसे कहते हैं, या ऐसे कोशन آ सकता है करक रेखा वा मगर रेखा कि आप क्या समझते हैं, यह कोशन 2019 में पूरब या पश्य किसी भी दिशा में यात्रा करते करके पहुचा जा सकता है ग्लोब पर 180 अंग्स की पूरवी हुआ पच्छमी दिशांतर रेखा एक ही रेखा होती ही यह 0 दिशांतर रेखा में 180 अंग्स पूरवी दिशांतर के ओर चले तो 180 गुड़े 4 मतलब 720 मिनट या 12 घंटे या 12 घंटे का समय बढ़ जाता है तथा 0 डिग्री से 180 पच्छमी दिशांतर की ओर यात्रा करे तो 12 घंटे का समय कम हो जाता है अता 180 अंग्स पूरवी दिशांतर को ग्रीन वीच 0 दिशांतर रेखा होते वे 160 अंग्स पच्छमी दिशांतर तक यात्रा करने पर 24 घंटे या एक दिन के समय का अंतर आ जाएगा इसलिए पूरवी पच्छिम के ओर दोस्तों 100 अंग्स दिशांतर को पार करने पर एक दिन घट या बढ़ जाएगा इस आओ ब्योस्ता को दूर करने के लिए 170 अंग्स दिशांतर रेखा के साहरे अंतर आश्टिय तिथी रेखा माल ली गई है इसे माचितर पर देख सकते हैं प्रत्वी पर 100 सियंत या म्योतर के लगबक सास सास इस्थाल कंडो को छोड़ते हुए एक आलपनिक रेखा निरधारित की गई है इसे हम अंतर आश्टिय तिथी रेखा या इंटरनेशनल डेट लाइन कहते हैं इस रेखा को पार करते समय एक दिन बढ़तना अत्वा घटा कर दिया जाता है सोमार के स्थान पर दूसरा तिन सोमार ही होता है और तिथी भी सत्ताइथ ही रहती है तो दोस्तों प्रत्वी पर किसी स्थान पर विशेष का सूर्य की इस्तिति से परिकलित समय इस्थानी समय या लोकल टाइम पहलाता है इस्थानी मध्यान समय दरने वाली या म्योत्तर का माध्य प्रमाडिक समय या इस्टेंडर टाइम होता है जो इस थानी समय की आसविदा के कारण संपूर देज के लिए प्रस्तुत होता है जैसे भारत के लिए दोस्तों अब दोस्तों वात हो कि आपके विश्वत रेका या भूमद्य धरातर पर उतरी वा दच्छिडी दुरू के बीच 20 सूने डिगरी का कालपनिक व्रत करक रेका दोस्तों धरातर पर उतरी गुलार्द में विश्वत रेका तेज से एक बटे दो कोडिये दूरी पर खीचा गया कालपनिक व्रत अब दोस्तों मकर व्रत क्या होता है कि धरातर पर दच्छिडी गुलार्द में विश्वत व्रत तेज सई एक बटे दो से कोडिये दूरी पर खीचा गया कालपनिक व्रत अब दोस्तों हमारा अगला प्रस ने क्या रहा है इसको देखते है कि गुलार्द क् देखे गलोब पर एक मोटी रेखा खीची जाती है इसे भूमत दे रेखा और विश्वत वरत दो नामों से जाना जाता है यह वरत प्रत्वी को दो बराबर भागों में बाड़ता है इसकी उपर के आदे भाग को उत्री गुलार्थ और निचले आदे भाग को दश्डी गुलार्थ कहते हैं अब दोस्तों मारा अगला प्रत्ने की उत्री दुरू का हमें परिचे देने देखें 19 सदी के प्रत्वी के एक भाग को छोड़कर सभी बड़े बुभागों की खोज हो चुकी थी अब बड़े-बड़े महादीपो तथा परवत मालाओं की खोजी की जा रही थी मुकेता अब टेवल दुरूई प्रदेशों की खोज करती थी ऐसा अनुमाल लगा जा रहा था कि दच्चिडी दुरू और उत्री दुरू के चारों और एक विसाल महादीप फैला हुआ है बयानक ठंड के करण यहां जल कटोर बर्फ बन जाता है सालों से लोग उत्री दच्चिडी दुरू के खत्रे के बारे में अनुमाल लगाते हैं प्राचीन सबय में यूनानी लोगों ने उत्री दुरू को खोजनी की कोशित की उत्री दुरू पर पहुचने वाला पहला सफल प्रयास राबर्ट प्यरे ने किया राबर्ट फियरे अपने अंतिम प्रयास सन 1908 में सेरीडर अंतरीद तक रूजवेट नामक जहाज में गया उत्री दुरू पर अंटार्किटिक महासागर फैला हुआ है जो हमेशा बर्प से धका रहता है अब दोस्त बात हूँ कि आपके दशीडी दुरू का परिचे देना है जब उत्री दुरू के खोजे के प्रयास चल लेते उसी समय दशीडी दुरू के प्रतीवी लोगों की दिल्चस्पी बढ़ रहे थी सन 1910 में फैल्कलंड इसकार्ट ने अंटार्गिटिका की और इस द्रड निच्चे के साथ प्रस्तान किया कि वह अवस्य दशीडी दुरू पहुचेगा सन 1912 में वह अपने दल के साथ दशीडी दुरू पहुच गया लेकिन उसे वहा नार्वे का जंडा लगा मिला जिब 20 अक्टूबर सन 1911 को दशीडी दुरू में पहले पहुचने वाली यात्री रोयाड एमिनस्टन नामक एक नर्वे जियन्त है अगला कोशन दूस्त हमारे क्या रहा है कि संसार में कुल कितने महादूप हैं संचिप्त वडन प्रस्तूत करना देकि संचिप्त में ही देना आपको सबसे पहले दूस्त नम बात करेंगा आपके एसिया महादिप, महान संस्कृति और सभेतावे का महादिप है, यह साथ महादिपों में सबसे बड़ा है, छेथ फल की दरश्टी से संसार का एक बटी तीन भाग, एसिया महादिप में आता है, और साथ प्रजीसेद जंसंक्या इसमें निवास करती है, यह महादिप 10 अंद सचड़ी अच्छान से और 80 अंद उत्री अच्छान सक्तता 25 अंद पूर्वी देशांतर से 135 देशांतर तक विस्तरत है संतार का सर्वोच शिकर हिमाले इस महादीप में इस्तित है इस महादीप का दिकात भाग मांसूनी हवाव के प्रभाव में रहता है इस महादीप में कोग साल बास सदर्बूड आदी है यहां के मुख के पसु बंदर छिपकली हीरन साप चुहे रेकिस्तारी लोंबडी आती है अब दोस्तों इसके बाद बात कि हमारी दूसरा सबसे बड़ा एस्या महादीप को बात आपको आता है अफ्रीका ठीक है अफ्रीका छेथ रफल क महासागर और पूरव में हिंद महासागर इस्तित है ठीक दोस्तों इसको बढ़ लेंगे उसके बाद बात करें तीसरा आता है उत्तरी अमेरिका देखिए उत्तरी अमेरिका छेथ रफल की दरेश्ट से संसार का तीसरा सबसे बड़ा महादीप है उत्री अमेरिका के दच्षडी गुलाद में इस्तित होने के कारट इस महाद्यूब को दोस्ट हम दच्षडी अमेरिका कहते थी कि दो नमबर का कोश्चन रहेगा तो आपको विसी हिसाब से लिखना है ज्याता नहीं लिखेंगे क्योंकि दोस्तों समय के भी आपकी लिमिट होती है ऐसा नहीं कि ही भासा थी जिस प्रकार कई भार्ति भासाओं का विकास संस्क्रास से उसी प्रकार दोस्तों यूरोप ही भासा Freunde, पूर्थ गाली, स्टाइवली, का विकास लैटिन भासा में हुआ है इन भासाओं को बोलने वाले लोग को लैटिन कहते, ठीक नहीं अब अब्सक जन संक्यावाला उद्योगिक एवं विक्सित महादीप है। चेतरपल में केवल आश्टेलिया में ही यूरोप से ठीक दोसो चेतरपल केवल आश्टेलिया ही यूरोप से छोटा है। अश्टेलिया ही एक मात्र देसे जो पूरे महादीप पर फैला हुआ है। इसलिए से दोस्तों दूपी ये महादीप भी खहते हैं। यह पूरता दच्छिडी गुलाद में अवस्तिते मकर रेका तेस से एक बटे दो डिगरी। ठीक है दच्छिडी इसके लगबग 20 से होकर उजरती है। जेन्स कुक ने 1770 में अश्टेलिया की खोज की थी। अब सात्वा नमर दोस्ता आता आपको अंटार्किटिका। अंटार्किटा है महादीप दच्छिडी गुलाद में ध्रुगों के आत्पात इस्तिते हैं। अंटार्किटा है महादीप अंटार्किटिक व प्रस्वी के अधिकतर भागों को घेरे वें। प्रस्वी पर पाय जाने वरे समस्त जल का 97 प्रिसिसत भाग महासागरों में पाय जाता है। सागरों महासागरों का जल खा रहा है से 3% मीठा जाले जो धरातल पर हिम और बर्क के रूप में जीलों, नदियों और अन्य जला प्रस्वी में विद्दमान है। महासागरी जल के खारेपन का मापन प्रती हजार में किया जाता है। महासागरी जल की ऑसत लवडता 35 प्रिसिसत है। इसका तात्पर है 1000 ग्राम महासागरी जल में गुले लवड के मातरा 35 ग्राम है। धरातल पर महासागरों की संख्याप कि पहले में प्रसांद महा सागर तीसरा दोस्ता आपका अगला कोशन हम बात करेंगे हिमाले के निर्माट किस प्रकार हुआ इसको समझाना है देखिए आपका आज से करोड़ वर्स पूर हिमाले की जगए एक सागर जिसे तिठीज इसका नाम दोस्ती आज रखेगा थोड़ा तिठीज मा सागर कहा जाता था ठीक है इस विशाल सागर के उत्तर और दच्छिड में क्रमसा अंगारा और गुंडवाना लेंड नमक तो भू भाग थे अंगारा और गुंडवाना लेंड से निकल कर बहने वाली नदियों का पानी इस सागर में गिरता था, पानी साथ बैकर आया मलवा सागर की तलटी में पर्त दर पर्त जमा हो गया, प्रत्वी की आतरी खल्चल के कारण, सागर की तलटी में जमा हुआ परत दर मलवा मोड कर परवत का रूप उठाता गया, जिससे दोस्व विस्व की अब हिमाले के लाप दोस्तों में बता रहा है कि यह अच्छा कोशन है कि हिमाले परवत भारत के पहरी के रूप में इस्तित है यह परवत उत्तर जाने वाले ठंडी हवाओं को रोकता है यदि परवत ना होता तो हमारी जलवाई ठंडी और सुस्क होती तीसरा पॉइंट है अनेक गेडी बूटिया प्राप्त होती है, चौता है कि हिमाले परवत के जंगलों से पहु मूले लकडी प्राप्त होती है, अगला कोशन दोस्तो भारती उप महादीप को आकारेवर विस्तार की द्रश्टी से कितने भौतिक विभागों में बाटा गया, आपको यह बता रह विभारत का सबसे उपनी भाग है, इसे अगरे लिखे सिर्शकों के साथ समझा जा सकता है, जेकि दोतों हिमाले परवस रंकला, हिमाले तीन सामानांतर परवस रंकलाओं के रूप में पश्चिम में सिंदु गार्च से पूर में ब्रहंपूत्र गार्च तक जिस्तरत है, अब दोस्तों बात होगे, आपके व्रहत हिमाले अत्वा आंतरिक हिमाले, ठीक न, यह हिमाले परवत की सबसे उची परवस रेडी है, इसकी औसत उचाई, 6,000 मिटर और 14,000 किलो मिटर है, विस्तों का अधिकांत उची परवस चूटिया, इस ही परवस रेडी में इस्तित ह हैं, तो दोस्तों जिनके कुछ निम में प्रकार हैं देखिए, सबसे पहले दोस्तों आता हाथा आपका माउंट एवरेश, नेपाल में 8,848 मिटर उचाई संबुद्र तल से, जी यहां दोस्तों किसी की भी उचाई ली जाती तो इसको याद रखेंगे, संबुद्र तल से हमेशा उचाई ली जाती है, फिर दोस्तों बात आती कंचन जंगा, भारत में 28,598 माकालू, नेपाल में 28,481 धौला गिरी नेपाल में 8,172 नंगा परवस भारत में 8,126 अन्नपूर्णा नेपाल में 8,078 मिटर नंदा देवी भारत में 87,817 और नाम चाव रवा तिब्ब अत्वा मद्ध हिमाले क्या है, ठीक है न, यह ब्रहत हिमाले के दच्छिड में लगबग इसके समाना अंतर पूरू बश्चिन दिसा में विस्तरत है, इसके लंबाई 2700 से लेके 4,500 मीटर और चौड़ाई 80 किलो मीटर है, हिमाले के इस भाग में परवस रेडियो में पी, पंजाल, नाक्टिबा, महा भारत और मसूरी प्रमुक हैं, अब दोस्तों बात आती है के बाई हिमाले अत्वा सिवालिक स्रेडी क्या है, देखें दोस्तों यह लगब हिमाले के दच्छिड में इसके समाना अंतर पूरू बश्चिन दिसा में फैली हुई है, इसके औसत उ हिमाले, नेपाल हिमाले काली नदी में तिस्ता नदी तक लगबाग 800 किलोमेटर का लंबाई में विस्तरत है, इसका अधिकांत भाग नेपाल में इस्तित है, इसलिए इसे नेपाल हिमाले कहते हैं, दोस्तों बात आती है आपके असोम हिमाले, तिस्ता नदी से लेकर दिहा या सागबो ब्रह्मपुत्र तक 720 किलोमेटर लंबाई में असोम हिमाले फैला हुआ है इस भाग के प्रमुक परवत चोटिया कुला कांगडी चुमल हारी काबुर जांग सांगला तता पोहुनिया उसके पाद दोस्तों आता आपका पूरुवांचल या पूर्वी पहाडिया पूरुदिसा में दिहांच ठीक दोस्तों गार्ज के आगे हिमाले परवत की सेडिया दचिड के और मुड जाती है या पाडिया अरुडांचल प्रदेश नागलेंड मडिपूर मिजोरम मेघाले त्रिपुरा उस्तरी आसोम और भारत तता मेहमार की सीमा पर फैली हुई है फिर आता आपके हिमाले की दर्रे हिमाले परवस रेड़ी के आर पार जाने के लिए इसमें अनेक दर्रे विद्माने हिमाले के अधिकान दर्रों के आउसत उचाई 4,800 से लिए 5,500 मीटर है रांस हिमालेस लेडी जह माहन हिमाले के उत्तर तथा सिब्बत के दच्छिड में इस्तित हैं इसमें लद्दाग, जातकर, कैलाज तथा काका, कोरम, परवस लेडियां समझे थे फिर दोस्ता बात आती हैं कि सिंदु गंगा, ब्रह्म पुत्र का मैदान तो हिमाले परवस तथा दच्छडी प्राइदी पठार के भी, सिंदु गंगा तता ब्रह्म पुत्र नज्यों की निछेव क्रिया द्वारा निर्मित एक विठाल मैदान इस्तित है जिसे हम सिंदु गंगा ब्रह्म पुत्र का मैदान कहते हैं भारत के उत्री भाग में इस्तित होने के कारण इसे उत्री भाग भारत के मैदान भी कहते हैं अब दोस्तों आता है उत्तर के मैदान ठीके देखे सिंदू से लेकर असोम तक इस विजाल मैदान के उच्चा वच में महत्रपूर्ग प्रादेशिक बिनताय पाई जाती हैं इस इस वी नताओं के आदार पर इस विसाल मैदान को निम निकत भागों में भ भाजित किया गया है. फहला दोस्तों सिंद्धु का मैदान, पंजाब यह रियाड़ा का मैदान, गंगा का मैदान और चौथा आता है ब्रह्मपुत्र नदी का मैदान अब बात आती दोस्तों आपके प्रायदीपी पठार क्या है जिके भारत का प्रायदीपी पठार प्रदेश एक अनियमित रिपुजा कार आकरती में फैला हुआ है इसका आधार दिल्ली एवं राजमहल पाड़ियों के मध्य में उत्तरी मैदान की दच्छिडी सीमात तथा सीर्स कन्या कुमारी है ठीक है तटी ये मैदान दोस्तों क्या है देखिए दच्छिडी पठार के पूरू तथा पच्छिव में दो सक्रे मैदान है जिने क्रमसा पच्छिमी तटी मैदान तथा पूरूरी तटी मैदान कहते है इसका विब्रण निम लिखिते है दच्छिडी तटी मैदान यह मैदान पच्छमी घाड तता अरब सागर के टट के बीश गुजरा से कन्या कुमारी तक फैला हुआ है पूरवी 30 मैदान, दोस्तिया मैदान पूरवी घारो था भंगाल की खाड़ी के उत्तर में गंगाए मुहाने दचिड के में कन्या कमारी तक फैला हुआ है अगला कोशन दोस्टों क्या है भारत की जलवायू को कितने भागों में विवक्त किया गया ये कोशन आ सकता है ये कोशन ऐसे बनेगा कि भारत की जलवायू के बारे में लिखे यहां मुख्यरूप से कितनी रित्वे होती है और उसको लिखना है तो दोस्तों उत्तर कैसे लिखेगे कि भारत की जलवायू, भारत की मांसूर्णी जलवायू पाई जाती है क्योंकि यह मांसूर्णी पौनों के प्रभाव के छेत्र के अंतरगत आता है भारतिय मौसम विभाग द्वारा भारत की जलवायू को चार रितियों में विभक्त किया गया है पहला दोस्तो सीत रितु, ग्रिस्म रितु, वर्सा रितु और सरत रितु तो दोस्तो सीत रितु में क्या होता है? इस रितु का समय मद दिसम्बर से फरोरित तक माना जाता है। फिर दोस्त दूसरा आता आपका ग्रीस्म रितू, यह रितू मार्च से मद्द जून तक की होती है, इस माँ में सूरी धीरे धीरे उतरायड होकर लगबग भूमद रेका के उपर लंबोध चमकने लगता है, फलता समस्त भारत का तापमान बढ़ जाने से उत्तर तता उत्तर पश्यम भारत में गर्म तेज हवाय, लगवाच 40 डिग्री सेल्सियत तक चलने लगती है, जिने दोस्त हम लू कहते हैं, ठीक है यह सब आप लोग बना के लिख सकते हैं, फिर तीसरा पॉइंट आता आपका वर्सर रितू, इस रितू का समय दोस्त जून से लेकि सितंबर तक का होता है, जून के समय सूर्य करकर रेखा के आसपास लंबोग चमकता है, फलता उतर पशिमी भारत में निम्न वायुदाप का केंद्र अधिक तापमान होने के कारण बन जाता है, जो ही निम्न वायुदाप की तीवरता बढ़ती है, दच्छिडी पूर्वी ब्यापक पशिम हो जाती है, फिर दोस्तों क्या होता है, इन्हें दच्छिड पशिमी मांसून भी कहते हैं, यही दोस्तों आगे बढ़ते हैं मांसून की रितु भी कही जाती है, फिर दोस्तों चौथा पॉइंट आता आपका सरद रितु, दच्छिड पशिम मांसून उत्तरी भार के प्रारम तक लोड़ जाता है ठीके ना ऐसे आप बना कर लिख सकते हैं फिर दोस्त हमारा अग्ला प्रस्मिस को देखते हैं कि भारत के प्राकृतिक वर्णस पतियों का वर्गी करण आपको करना है सबसे पहरे दोस्त हम बात करेंगे उष्ट कटबंदी सदाबार वर्षा और दोस्तो भारत के प्राकृतिक वर्णस पतियों कम पाच वर्गों में वर्गी करत करते हैं जिसका आंसर कैसे लिखेंगे यह वर्णस पति पश्चमि घाट के सहाद्री अधिक वर्षा वाले चेत्र 200 सेंटीमीटर से अधिक मेगाले चेत्र अंडमान वन निकोबार और प्रक्रतिकी होती है इन में प्रमुक रूप से महोगनी आबनुस बास बेद सिंकोना रबड उलेखनी है उसके बाद दूसरा रंबर आता अपको उष्ट कटबंदी आद्र पडपाती वन दिखें ऐसे वनों को मांसुनी वन भी कहते हैं भारत में जिन भागों में वर् इसरत है इनमें सागौन मुख की रूप से उलेखनी है उत्तरी छेत्र में साल सिकुआ आर्थिक द्रश्टी से महतपूर है तीसरा बिंदू दोस्तों उष्ट कटबंदी सूस्क पडबाती वन ऐसे व्रच उन भागों में बहुत आयत मिलते हैं जहां वर्षा की मातरा 70 cm से लेकि 100 cm सक होती है वर्षा की कमी तथा जलवायु की विसमता के कारण इनमें उचे व्रच ठीक तोस इनमें उचे व्रचों का भाव होता है ये व्रच उत्तर प्रदेश के दिक्तर भागों पश्यमी बिहार उत्तरी वपश्यमी मध्यप्रदेश महराश्ट के अतिकान करनाटक की मद्यवर्थी संकीर पट्टी में विस्तरत है फिर 204 पॉइंट आता आपका कटीले वन ये वन उन खेतरों तक सीमीत जहां वार्षिक वर्षा की मात्रा 30 सेंटी मीटर से भी कम होती है इनमें दोस्तों काटेदार बॉने वर्ष और जाडिया पाई जाती है बबूल कीकर खजूर समान वर्षा वाले छेतरों में पाई जाते हैं उसके पाद 25 वा बिंदो अता परवत्ती वन हिमाले प्रदेश के वन उचाय के साथ बदल जाते हैं ह हिमाले के पदी भाग उश्र कटबंदी पढ़ पाती वनों से अच्छा दीते हैं इस पेटी का सबसे महतपूर वरच्च साल है ठीके न दोस्तों इससे अधिक उचाय पर उपूश्र कटबंदी पढ़ पाती वनस पती पाई जाती है जहां सदाबार ओ चेश्टनट और ची प्रेका तक अलपाइन वनस पती मिलती है जिन में केवल जाड़िया और घासे मिलती है अगला दोस्तों कोशन हमारा क्यारा ज्वार भाटा किसे कहते इसको बताना है तो ज्वार भाटा वह विशिष्ट क्रिया है जिसमें सूर्य वह चंद्रमा की गृत्वा कंसरट की सक्त प्रति दिन समूद्र तल पर उठता हुआ उपर उठता और निजे गिरता है पानी के उपर उठने की क्रिया को जोहा तथा नीचे गिरने की क्रिया को हम भाटा कहते हैं अगला कोशन दोस्तों कि भारत में कौन थे दो दीप हैं तो पहला दोस्तों लच्छी दीप आता है दूसरा अंडमान एको एवम निकोबार दीप समुग याद रखना है अगला कोशन फसल पकने और काटने के अउसर पर देश में मनाय जाने वाल आता की फिर मकर सक्रांती, पोंगल, लोहडी, ओली, इत्यादी अगला कोशन दोस्तों पठार और परवत में अंतरे आपको बताना हैं क्या अंतरे पठार और परवत में पहले बात होगी पठार की पठार रुख रशना या तो प्रस्भी की भूगरभी खलचलों के कारण स जिससे कलांतर के पठारों की रूप में परिवर्तन हो जाता है अब परवत दोस्तों देखें परवत ना तो परवत ना परवत उस रेडी की अथवा उच्छे स्थान को कहते हैं जिसके ढाल तीव रहों वह अपने समीक वर्थी छेतर से इतना अधिक उचाओ कम से कम 300 मीटर क दिखाई दे सके तता उसका सीकर छेतर पठार के विप्रीज संकुचित होना चाहिए अगला कोशन दोस्तों कि प्रत्वी के आंतरिक क्रिया कौन को थी है आपको बताना तो देखते हैं प्रत्वी के धरातल के आंतरिक सक्तिया जहां निरंतर विसम डाल वह विवित बनाती है वहीं ःप्रत्वी सकतिया अप्च्छ और अपरदं के प्रभाव से उच्छे भागों का निमनी करण कर लिवर मिचले भागों में जमाव कर निरंतर समतली करण की प्रक्रिया को जारी रखते उए अत्बूतल गों समतल बनाने में अपच्छ हो अप यसरी योग रहता है अधा जीस प्रक्तिया के द्वारा सक्तिवर बूतल पंदिरंतर काट चाहट रहती है उसी पर आना च्रहतन कहते अगला कॉशन दोस्तोर चरक सहीता क्या निर्देशित करते आपको बताना है महान आयुन वेदाचारे चरक द्वारा लिकित पुस्तत करता है कि शरीर में पित, कफ और वाईू का संतुलन बनाकर सवस्तर रहा जा सकता है अगला कोशन दोस्तो राश्टी गीत के इस अंस को पूरा किजिए वंदे मातरम फ्रिदोसो सुजलाम तर्श शामलम मातरम तो दोस्त हमारा राश्टी गीत है बंकिम चन्द चटर जी ने संत्करत में वंदे मातरम गीत की रचना की जिसे जनगण मन के समान दर्जा प्राप्त है यह गीत स्वतंतरता संग्राम में जन का प्रेड़ा सुरूत था यह गीत पहली बार 1896 में भारत थी राश्टी कांग्रेस के अधिवेशन में गाय गया था इसका प्रतंपद इस प्रकार है थीक दोस्तों फिर अगला प्रस्ण है हमारे राश्ट दोस्त के उपर से नीचे रंगों का करम आपको लिखना है सबसे उपर दोस्तों आपका केसरिया होता है मद्य में आपका सफेद रंग अंत में आपका हरा रंग होता है अगला कोशन ग्रामीड एवं नगरी जीवन की सैली की तुलना कीजे ठीक है तो देखें कि गाव और नगर के जीवन में अंतर है गाव में देखते लोग किसान है और वे खेती करते है गाव की लोग अंद तथा रूवी पैदा करते है इनसे लोगों की खाने पीने और पहने की जरूरते पूरी होती है गाव से आने वस्त्वे भी सैरों की ओर जाती है जैसे दोस्त आपका दूर्द होगे अंडे होगे फल्दता सबजी है सहरों में दिखतर लोग नौकरी करते हैं वे बैपार भी करते हैं सहरों से भी बहुसी वस्त्वे गाव तो जाती है जैसे दोस्तों कपड़े वे सापूल ठीक दोसों दिया सलाई, तेल, नमक, कापी, किता, साइकिल आती इस तरह गाव और सहर के लोग एक दूसरे पर निर्भर करते हैं नगरों में हम कई प्रकार की सुवधाय मिल जाती है यहां एक अस्तांते दूसरे स्थान को आने जाने के लिए टैंपू, बस, सिच्छा के लिए बड़े-बड़े स्कूल, कॉलेज और बिजली से प्रकासि सडके है सामान खरीदने के लिए बड़े बाजार और इसके विप्रित बहुत से गावों को बिजली नहीं है गावों में बड़े-बड़े विद्याले भी नहीं है अता उची कच्छाओं में पढ़ने के लिए बच्चों को सहर में जाना पड़ता है ठीके दोस्तों आप समय बदल रहा है ठीके दोस्तों ऐसे आप बना का लिख सकते बढ़े ऐसा अगला कोशन आता हमारा ग्राम 25 के कारे आपको लिखना है गाओं और नगर के जीवन में अंतर है गाओं में दिखतर लोग किसान है ठीक दोस्तों हमारे देश में प्रत्येक सो ब्यक्तियों में से लगबग बहातर ब्यक्ति गाओं में रहते हैं इनमें मुख्य कारे खेती पसुपालन वा छोटे मोटे काम दंदे कम से कम दोस्तों एक हजार के आबादी पर एक ग्राम पंचायत होती है जिन गाओं की आबादी एक हजारते कावे वहाँ पास के अन्य छोटे छोटे गाओं को मिलाकर एक ग्राम पंचायत बनाए जाती है यानि एक G्राम पंचयाच अन्ले मिले वे सभी कामों के लिए काम करती है अगला कोशन दोस्तों क्या G différents पंचयाच का गठन किस प्रकार होता है गाम पंचयाच का महतवाब़ आपको बताना है तो ग्राम पंचयाच समिती गाव में रहने वाले लोगों के द्वारा पंचयाज समिती का सद्द से चुना जाता है दिखे ग्राम सभा की कुल जन संक्या दोस्तो और ग्राम समिती की सद्द से संक्या 1000 पर 209 होती है 2000 पर 211 होती है 3000 पर 213 होती है और 3000 पर 215 होती है ठीक है न? तो ग्राम 55 समिठी की सद्दसे होने के लिए बेक्ति को उस गाउं का निवासी तथा भारत का नागरिक होना अवश्चक है उसकी उम्रक कम से कम 21 वर्स की हो वह पागल या दिवालिय ना हो वह किसी नियाले द्वारा कोई सजा ना पाया हो इसके अलावा थारा वर्ष के सभी इस्त्री पुरुस मद्दान के द्वारा ग्राम पंचाय समिती की सदस्य का चुनाओ करते हैं पंचाय समिती के सदस्यों की संक्या 9-10-15 तक हो सकती है यहां सक्या उस ग्राम सभा की कुल जन संक्या के आधार पर होती है अब दोस्तों बात करेंगे हम लोग की ग्राम पंचाय का महत्व क्या है ठीक है ना गाओं से समद्दित नेड़ा ग्राम पंचाय के लिए लिए जाते हैं गाओं के लोग अपनी इस्थानी समस्याओं को आसानी से ग्राम सभा में ही सुल्जा लेते हैं, जिससे उनके समय संपत्ति और संसातनों की बचत होती है, ये सदसे ग्राम पंचायत का अने वाले गाउं से 5 वर्ष के लिए चुने जाते हैं, कानून के अनुसार ग्राम पंचायत में महिला तथा अनुसूची चातिक सदस्यों का हो जाता है, ग्राम प्रधान के अनुपस्ति में उपर प्रधान ही उसके कार्यों को करता है, ग्राम प्रधान के लिए चुना जाता है, ग्राम प्रधान की अनुपस्ति में उपर प्रधान ही उसके कार्यों को करता है, ग्राम प्रधान उपर प्रधान तथा पंचायत समिति स तो दोस्तों आपको पता होगा कि यार क्या होता है तो ज़्याद हम सच्चा ही नहीं बताएंगे और अगले कोशन पर अब बात करेंगे तो दोस्तों अगला कोशन के रहा आपका कि छेत्र पंचायत के गठन पर प्रकास डालिये तथा इसके कारियों की विवेशना करने आपको तो दोस्तों चलिए देखते हैं छेत्र पंचायत क्या होता है तो विकास खंड के हर गाव में प्रधान का चुनाओ होता है इन्हें महिलाओं के लिए आरच्छी सीटे कहा जाता है इस छेत्र के सांसत और विधायक भी छेत्र पंचायत के सदस्य है छेत्र पंचायत के सभी सदस्यों ने अपने बीच में एक पंचायत प्रमुख चुना जाता है पंचायत प्रमुख पंचायत की बैटकों में सभा का संचालन करता है उन्हें लोग ब्लॉग प्रमुख भी कहते हैं सभी पंचायत सद्द से आपस में विचार्ट विमस करके एक प्रमुख व एक कनिष्ट उप प्रमुख भी चुनते हैं छेत्र पंचायत के सदत से में कोई भी 21 साल से कम नहीं होता क्योंकि इस से कम उम्र का ब्यक्ति पंचायत के सदत से नहीं बन सकता है। अब दोस्तों बात करेंगे जिला पंचायत के गठन तथा कारों का हमें वड़न करना है। जिला पंचायत क्या देखते हैं। विकेंद्री कत पंचायती राजव्योस्ता के अंतरकत जिस तरह हर गाउं में ग्राम पंचायत वा हर विकासफंड में एक छेत्र पंचायत काम करती हैं। से एक अध्यच और एक उपाध्यच चुनते जिले का मुख्य विकास अधिकारी या दोस्ता आपका CDO जिला पंचायत का सची होता है। जिले में अवज से होनी चाहिए। ऐसा है नियम कहता है। अब दोस्तों जिला पंचायत के कारें देखेंगे। विकास खंड का नाम काच। ठीक ना काम काच देखने के लिए जिला पंचायत अपने सदस्य की छोटी-छोटी समीतिया बनाती है। जैसे सिछा समीतियों के सिचाय बेऊस्ता, समीति, पसु पालन, समीति, भूमी विकास समीति, ये समीतियां जेले के पसु पालन, सिचाय खेती वा जमीनों की देखभाल का काम करती है। छेत्र पंचायत के कामों का जिला पंचायत पर वेच्षट देख रेख भी करती है। तीर इस तरी पंचायत ब्योस्था में ग्राम, विकास, खंड एवं जिला इस तरफ पंचायत ब्योस्था काया में, तीनों इस तरफ पर प्रति निद्यों की चुनाव प्रक्रिया आए, के सुरोत एवं कारे लगब एक जैसे ही हैं. अब दोस्तो अकला प्रस नमारा क्या रहा है कि नगर पंचाथ के प्रमुक कारे आपको बताने है तो दोस्तो नगर पंचाथ के चलिए देखतें क्या है नगर पंचाथ नगर पालिका परिस्द और नगर निगम के कुछ नियम कानून है ये नियम कानून राजिक की सरकार बन जाती है, सहर में रहने वाले वे सभी लोग जिनकी उम्र 18 वर्से या अधिक उससे अधिक है, तो नगर पंचायत, नगर पालिका, परिसद वर नगर निगम के सदस्यों के चुनाओं में वोट डाल सकते हैं, सहर में रहने वाला कोई भी ब्रक्ति जिसकी उम्र 21 वर्से अधि जातियों के सदस्यों होते हैं, पांचवा बिन्दों दोस्तों की नगर पालिका परिस्त का एक अध्यच होता है, वह उसका सदस्यों होता है, वह जनता दौरा चुना जाता है, इसके कुछ पद आरच्चित होते हैं, चाटा पांडे दोस्तों, नगर निगम भी कावी का एक आयूक्त्य मुख्यकारी-पाली ब्योस्ता समिती, सफाई ब्योस्ता समिती, स्वास्ता समिती आदी वार्ड मेंबर सदस्य इन समितियों के सदस्य होते हैं ये समितिया ही इन संस्ताओं के कारियों के बारे में नेड़े लेती हैं देखे नगर पंचायत, नगर पाली का परिशत और नगर निगम के कारें निम लिखी थे, सड़कों की ब्योस्ता, पानी की ब्योस्ता, सड़कों परोसनी लाइट की ब्योस्ता कराना, सहर की साब सफाई करवाना, कचरा उठाना, बजार एवन सबजी बजार की सफाई की ब्य जले के प्राषासन में उसके भूमिका का वड़न करना है. जले का सासन की समिच्छा भी करता है जिला प्रसासन के कार्ण पहला दोस्तों कि जिले में सांतिय और व्योस्ता बनाय रखना भूमी व्योस्ता जैसे भूमी माप, खतरा, खतवनी, कारक रखा हुआ लगान की वसुली करना, तीसरा पॉंट नागरिक सुधा वह सभी को विकास के समान अवश्यक है, सभी जीवन की सुरच्छा चाहते हैं, इन कारों के लिए जिले में बहुत से सरकारी विभाग, अधिकारी हुआ कर्बचारी होते हैं अब दोस्तों बात होगी जिला प्रसासन के अधिकारी हुआ उनके कार्ण है सबसे पहले दोस्तों जिला नया धिस, नया करते हुए अपराजियों को दंट का फैतला सुनाता है बेसिक सिच्छा दिकारी, विद्ध्याले खुलवाना, विद्ध्याले में पढ़ाई लिखाई की बहुस्ता करना मुखे विकास दिकारी दोस्तों की क्या है? पार्क, संग्राले, मनुरंजन, ठीक है मनुरंजन की स्थानों का निर्माण कराना मुखे ची किस सदिकारी? मरीजों का इलाज, परिवार, कल्याड के कारिकरम, विबारी की रोग था अगला प्रत्मे की नगर, पंचयाथ, नगर, पाली का परिशत और नगर, निगम की आए के साधन बताईए हाँ भाई, आए कहां से आते, इनके पैसा कहां से आता है, ठीक है न, इसको देखते है सीधे पहला बिंदू सहर में जिनके निजी मकान या जमीन है, उन्हें मकान या जमीन पर टैक्स देना पड़ता है यह कर उस सहर की नगर, पंचयाथ, नगर, पाली का परिशत या, नगर, निगम, एकत्रित करती है दूसरा बिंदू दोस्तों, पानी, सडकों की बिजली और सहर की सफाई के लिए लोगों से महिने का टैक्स या कर वसूल किया जाता है तीसरा बिंदू दोस्तों, सहर में जो दुकान लगाता है, उसे अपनी दुकान दारी के लिए टैक्स बरना पड़ता है चौता पॉइंट सहर में चलने वाली सवारी गाड़िया जिनमें लोग पैसे दे कर सफर करते हैं जैसे बस हो गया टेंपू हो गया जीप या उनसे यात्री कर वसूल किया जाता है यह कर उस सहर से जाने पर या उस सहर सक सफर करने वाले हर यात्री से लिया जाता है पांचवा बिंदू दोस्ति ये संस्ता है इन करों के अलावा किसी भी मनुरंजन पर टैक्स या कर ले सकती है जैसे फिल्म होगी प्रदर्सनी सरकस नोटंग की आदिपन छटा बिंदू की इन संस्ताव को सरकार से अनुदान भी मिलता है अगला कोशन दोस्ति याता यात एवम सुरच्चा के प्रमुख नियम लिखिए दिखिए सबसे पहले बाई सड़क पर आपको लेप्ट साइड या बाई और चलना चाहिए दूसरा बिंदू सड़क पर याता यात नियंत्रड के लिए हरी पीली वा लाल बत्तियों का ध्यान रखे हरी बत्ति का संकेत मिलने पर ही चलो बत्तियों को निर्देश का पूरा आपको पालन करना चाहिए तीसरा बिंदू सड़क पर सड़क तभी पार करो जब हारी बत्ती हो जाए जहां तक हो सके उसी स्थान पर पार करो जहां सड़क पर यत्री ओं ठीक ना पध यत्री के लिए जैबरा के निसान बने हो चौता में दोस्तों क्या है कि जहां सड़क के दोनों और पत्थी के फुट पाथ बने हैं पैदल चलते हैं उन्हीं का प्रयोग करें बाकि दोस्तों आप लोग ऐसे ही बना कर लिख सकते हैं इतना हो तो सिंपल सिंपल चीजे हैं इसको आप लोग जयाता मत पढ़िए यह सब कोशन्स आपकी फ्रीक होते दो नमर आपको फ्रीक के देखे जाते हैं ठीक है ना बनाकर ज़रू लिख आइगा अगला प्रससी दोस्तों कि आपका कि सड़क पर यातायात के साबनों के अधिक्ता के कारट बताईए या सड़क दुरगटना होने के क्या-कारट हो सकते रही है बागी दोस्तों आप लोग को तो पता ही है सब बनाक लिखने वाली चीज़ें अगला कोशन दोस्तों सड़क दुरगटना से बचाओ के पांच उपाई लिखे 2019 का कुश्चन सोची इतना आसान कोश्चन नहीं था कि से की पहला बींदू देखते हैं पहले अपने वहांद के ब्रेक टाइठ इत्यादी टिंट्र तेन शेक चलें फिर दोस्तों दिखे रात त्ली में वहांद चलाते समयं उसके बत्य जरूर्ज जलाते हैं जिया नहीं आपने देखा को जो फोर मौडल आया था बाइक में जि सीट बेल्ट जरूर बांदे पांचवा बिंदु एम्बूलन्स दमकल और पुलिस जैसे आपात डूटी पर तैनात वहानों को पहले रास्ता देना चाहिए ठीक दोस्तों यह सब चीज़ है यह बना कर आप लिख सकते हैं अंगला कोशन दोस्त क्या है कि रेल से यात्रा करते और उतरने का प्रयात ना करें जब तक ट्रेन ना रूखे दोस्तों आपको ना चड़ना चाहिए ना उतरना चाहिए चूंकि इस प्रयात से ब्यक्ति विकलांग हो सकता है तथा हम्रत भी हो सकती है तीतरा की रेल के दरवाजे पर खड़े उकर यातरा नहीं करने चाहिए क बना के लिख लेजिए अगला प्रक्तर से कि राष्टी आयय का अर्थ लिखे एंवं उसके प्रकारों का वड़ाना को के नहीं देख राष्टी आयय का आर्थ हैं निमने प्रकार से प्रकत की जाती है पहला दोस्तों सकल राश्टी उत्पादन दथा सकल घरेलू उत्पाद सकल राश्टी उत्पादन से अर्थ एक वर्ष में उत्पादित होने वाले सभी वस्तो और सिवाओ के बाजार मूल के जोड से हैं इसमें साइ संपतियों पर होने वाले हाथ को नहीं घटाया जाता है ठीके दोस्तों नहीं घटाया जाता है वास्तों में सकल राश्टी उत्पादन के दो अन्वानों का जोड है पहला दोस्तों की देश में उत्पादे सभी वस्तूओं के मूले, दूसरा की विदेशों से प्राप्त सुद्ध आए, सकल राश्टी उत्पादन देश के संपूर उत्पादन हाश बिना घटाय ही का बाजार मूले होता है, राश्टी आए, सुद्ध उत्पादन हाश घटा तो दोस्ट इसका क्या अंतर रहा कि सकल राश्टी उत्पादन में हाश घटानेक बाद जो सेस रहता है वह सुद्ध राश्टी उत्पादन या सुद्ध घरेल उत्पाद कहलाता है गड़ती रूप में या NNP वा NDP पराबर GNP और GDP जियां दोस्ट आपने GDP के नाम कावी सु सुद्ध राश्टी उत्पादन से देश में उपभोग बचत निवेश के लिए उपलब्द राश्टी आधी का बोध होता है ठीक है ना अगला कोशन दोस्तों क्या मतलब अगला पॉइंट है राश्टी आए इसे साधन लागत पर सुद्ध राश्टी आए भी कहते हैं इ सुद्ध बिन्द दोस्त ब्यक्तिकत आए या घरेलू उत्पादन यहां आए वह आए जो की वास्त्वों में देश की जनता द्वारा एक वित्ती वर्ष में प्राप्त की जाती है राश्टी आए समंदी यह अवधारणा देश के क्रह सक्तिकों मापने की द्रेश्ट से मह सरकार द्वारा सामाजिक सुदार पर बै अगला पॉइंट है दोस्तों बै जोग्य आए इसका तत्पर है जनता के पास सुद्ध आयक आए जिसे जनता बै करने को तत्पर है ऐसी आए कि गढ़ना के लिए ब्यक्तिकत आय में से ब्यक्तिकत प्रतिश्च करों को घटा दिय जाता है अब दोस्त अगला प्रस्में क्या इसको देखते हैं अर्थ सात्रे से आप क्या समझते हैं अर्थ सात्रे के महत्वकावन लेकर ना देखिए 2019 का कोश्चन नहीं इंपोर्टेंट हो सकता है प्रोफेसर मार्सल के अर्थ सात्रे मानु जीवन के साधारण ब्योसाय क का अध्यन है इसमें ब्यक्तिकत तथा सामाजिक रियाओं के उस भाग के जाच की जाती है जिसका भौतिक सुख के साधनों की प्राप्ति और उपवियों से बड़ा ही घनिष्ट संबंद है अब दोस्तों बात करेंगे अर्थ सात्रे का महत्वन डाक्टर सर्मा के सब्दो में अर्थ सात्र ज्यान की एक ऐसी साखा है जिसके अध्यन से अचूति रहने पर व्यक्ति अपनी आर्थिक रियाओं को सामणजिक रुखने की तथा अनिक रियाओं में सामधिक से बनाय रखने में असफल रहता है ठीक दोस्तों बागी आप बना की लिखे का देखर के करता है दूसरा प्रोइंट है दोस्तों कि अर्थ सात्त्र के अंतरगत प्रतिपादित नियम हमें भावी आर्थिक घटनाओं की जानकारी देते हैं जिससे केवल आर्थिक जीवन ही प्रभावित नहीं हो सकता है अफितु समाजिक राजनेतिक तसा धार्मिक जीवन भी वगत्रश्ट से अर्थास का ध्यान या जान्कारी ब्यक्ति के आर्थिक क्यान को बढ़ाती हैं, वह मित्वयई बनता है, ठीके न, बनाता है, अपनी समित्ही आय के विवयोगोड धन्से खरच करके अपनी आधिक्तम आउसकता हो कि संतुष्ठी करने के योग के बनाता हैं. चौथा पॉइंट दोसो अर्थ सात्र में सिध्धान्तों या नियमों की रश्णा की गई हैं वे संपूर्ड विस्तों में एक समान ब्यक्ति पर लागू होते हैं यदि ब्यक्ति की ब्यक्ति का या अर्थ ब्योस्ता की किसी भी इकाई का संचालन या नियम ठेकर न इन यमों के इंतरगत होता है तो वह आर्थिक छेत्र में ही ने समस्त छेत्रों में सफल रहता हैं अब दोस्त पांचवा पॉइंट कहा है कि आर्थिक जगत की समस्या को 5 भागों में वर्गी करत किया गया है, उपभोग, उत्पादन, वििनिमै, वितरण तत्था राजेस्व के ये समस्त भाग, ब्यक्ति या आर्थिक जगत की किसी ना किसी इकाई की समस्या के अध्यन से स प्रश्ट से भ्यक्तिका तता सामयुक आर्थिक समस्या का समादान उक्त इन भागों से ही प्राप्त होता है। अगला प्रसन क्यारा दोस इसको देखते हैं कि आर्थिक विकात को संचिप्त में समझाईए। अब आर्थिक विकात आपका क्या इसको देखते हैं। आज के भौतिक तता प्रतियोगता वाले यूग में दुनिया का हर देश अपने विकास के लिए प्रदेश में सील है। आर्थिक विकास के इस तर्व के आधार पर ही विश्व अर्थ बेवस्ताव को मोटे तोर पर तो भागों में विभाजित किया जा सकता है। विकसी तता विकास सिल देश दोसे विकसी देश वे देश होते हैं जिनका परियाप्त विकास हो चुका है। ठीक ना जैसे सयुकत राष्ट अमेरिका, सोवियत, रूस, ब्रिटेन, जर्मनी, फ्रांस आदी। जबकि विकास सिल देशों की स्रेडी में वे देश आते जिनके विकास की परियाथ से संभावनाए हो। बले ही उनका वर्तमान समय में विकास कम हुआ हो जैसे भारत, चीन, क्विबा, पाकिस्तान, स्री लंका, थाइलेंड, इरान, आदी। आर्थिक विकास कार से तीन प्रिकार्दे समझा जा सकते हैं दोस्तों। पहला पाइंड दोस् जीवन इस तरह में व्रति को आर्थिक विकास का प्रति प्रिक मान कर। अगर। дело दोस्तों बात होगी कि सामाने रूप से आर्थिक विकास एक ऐसी प्रक्रिया जिसके द्वारा दीरगकाल में किसी आर्थिब्योस्ता के वास्तिविक राष्टी आया उत्पादन में व्रत्ति होती है एक वर्ष के अवधी में किसी देश में जितनी वस्तुव और सेवाव का कुल उत्पादन होता है उसे ही उस देश के वास्तिविक राष्टी आया कहते है इस प्रकार किसी देश में ठीक नक्के द्वारा अपनी वास्तिविक आया को पढ़ाने के लिए सभी उत्पादन साब्दों का कुसलतम प्रयोग करना ही आर्थिक विकास कहलाता है अब दोस दोस्तों आपके बहुई कल्पी प्रतने, पार्ट 2 में आपके अतिलग उत्री प्रतने, पार्ट 3 में दोस्तों आपने अभी तुरन लगउत्री कोशन्त को देख लिया है तो दोस्तों अगर आप अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब ना कि तो पहले जो रेट वीडियो में तब तक के लिश्टेया कनेक्टेड और आप लोग पढ़ा ही करते रहें